हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं आपका educator Kamlaksh Jha. 19th of September 2020 का Current Affairs का ये लेक्चर आप लोग देख रहे हैं। इस लेक्चर में हम लोग वेरियस सोर्सेज से news को कवर करते हैं, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी news को कवर किया जाता है, pib के रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट news डिस्कशन डिबेट्स आती हैं उनको कवर करते हैं, प्लस वेरियस मैगजीन्स जैसे कि ईपीडब्ल्यू, डाउन टू अर्थ के भी आर्टिकल्स को डिस्कस करते हैं। इन शॉर्ट गाइज, अगर आपने इस लेक्चर को पूरा एंड तक देखा तो आपको किसी भी सोर्स से Current Affairs को प्रिपेयर करने की आवश्यकता नहीं होने वाली है। एंड आप में से जो भी स्टूडेंट civil services एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए मैंडेटरी है इस पूरे लेक्चर को एंड तक देखना। यहां पर हम लोग प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से news को कवर करते हैं। इंग्लिश हिंदी दोनों में news कवर की जाती है। एंड जिस प्रकार से civil services में हम लोग को जीएस पेपर 1, 2, 3, 4 देखने को मिलता है, तो यहां पर हम लोग उसी के अकॉर्डिंग news को भी कवर करते हैं। तो आप देख सकते हैं पेपर 1, पेपर 2 के और ये पेपर 3 के कुछ टॉपिक्स जो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। एंड चैनल का नाम current affairs by Kamlaksh Jha है। चेक कर लीजिए कि आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है कि नहीं, अगर नहीं किया है तो कर लीजिएगा और बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा। एंड सेम नाम से टेलीग्राम का भी एक चैनल है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप चाहें तो फेसबुक पर मेरे नाम को सर्च करके मुझे आप फॉलो भी कर सकते हैं। चलिए समय ना वेस्ट करते हुए फटाफट लेक्चर को शुरू कर लेते हैं। पेपर 1 से रिलेटेड जो पहली news है, तो देखिए यहां पर बात हो रही है Kosi Rail Mahasetu के बारे में। 85 साल के बाद कोसी महासेतु पर अब ट्रेन दौड़ेगी। ये ब्रिज का उद्घाटन हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर के द्वारा कर दिया गया है। इसके अलावा यहां पर 12 और रेलवे प्रोजेक्ट्स हम लोग को बिहार के अंदर देखने को मिलेंगे। आप लोगों को इस टॉपिक में सिर्फ लोकेशन याद रखनी है, उससे ज्यादा और कुछ नहीं। दो तीन चीजें लोकेशन से रिलेटेड, जैसे कि ये बिहार के अंदर ये हम लोग को लोकेशन देखने को मिल रही है। कोसी ब्रिज जो है वो बिहार के अंदर है। ये ब्रिज का सैंक्शन यानी कि ब्रिज की स्वीकृति जो है वो ऑलरेडी केंद्र सरकार के द्वारा 2003 और 4 में कर दी गई थी। ये निर्माली को सरायगढ़ डिस्ट्रिक्ट के साथ कनेक्ट करेगी। निर्माली और सरायगढ़ डिस्ट्रिक्ट इन दोनों को कनेक्ट करेगा ये ब्रिज। और ये ब्रिज जो है नॉर्थ ईस्ट रीजन तक पहुंचने के लिए एक शॉर्टर रूट जो है वो तैयार करके देगा। इससे पहले बहुत लंबा रूट लेना पड़ता था, बट एक शॉर्टर रूट तैयार करके देगा ये। और ये ब्रिज जो है वो किऊल, किऊल नाम की नदी के ऊपर हम लोग को देखने को मिल रही है। मेरा आपसे क्वेश्चन ये है, नीचे कमेंट बॉक्स पर आंसर लिखकर बताइएगा, ये जो किऊल नदी है, ये इस नदी, जो ये नदी जो है वो किस नदी की ट्राइब्यूटरी है, तो इसका आंसर आपको मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिखकर बताना है। साथ ही साथ बताया जा रहा है कि ये ब्रिज जो है वो स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस प्रोवाइड कराएगा इंडो नेपाल बॉर्डर पर। स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस का मतलब ये होता है कि ये ब्रिज के तहत हमारी फोर्सेस जो है वो जल्दी से जल्दी बॉर्डर एरिया पर पहुंच पाएंगी, राइट। तो ये स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस इस प्रकार से प्रोवाइड कराएगा, क्योंकि इंडो नेपाल की जो बाउंड्री है, जो बॉर्डर है, उस तक पहुंचने में भी ये ब्रिज जो है वो काफी हेल्प करेगा, राइट। तो ये वाली चीज है। बट हम लोग इसकी लोकेशन एक बार मैप में देख लेते हैं तो और बेटर तरीके से क्लियरिटी हो जाएगी आप लोगों को। तो आप देखिए, ये आपको दिखाई दे रहा है, ये निर्माली और ये सराईगढ़, तो इसको ये कनेक्ट करेगा। यहाँ पर ये ब्रिज इन दोनों के बीच में है और आप देख सकते हैं यहाँ पर नेपाल की बाउंड्री भी आपको ये दिखाई दे रही है। तो इसलिए इसको कहा गया कि नेपाल की बॉर्डर के अलोंग ये एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस के तौर पर ये ब्रिज जो है वो काम करेगा। और ये बिहार के अंदर ये हम लोग को देखने को मिल रहा है, याद रखिएगा, राइट। और यहीं पर ही थोड़ा सा मैं इसको जूम कर देता हूँ तो आपको वो नदी भी दिखाई देगी। ये देखिए नदी इस प्रकार से आपको ये दिखाई भी दे रही है यहाँ पर, राइट। तो ये है, तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसके बारे में एक अच्छा आइडिया आप लोग को होना चाहिए। स्पेशली लोकेशन बस आपको याद रखनी है कि ब्रिज कहां पर लोकेटेड है, राइट, क्योंकि यहां पर लोकेशन से रिलेटेड ही क्वेश्चन आएंगे। और पेपर वन से रिलेटेड आज सिर्फ एक ही टॉपिक था। अब हम लोग पेपर टू के टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। serial interval, ये क्या टर्म है, ये क्या होता है, इसको हम लोग जानेंगे और कैसे इसने कोरोना वायरस को कंट्रोल करने में मदद करी है अभी तक serial interval ने। तो serial interval क्या है तो उसके बारे में जानते हैं, but before that topic news में क्यों था, बताया जा रहा है कि एक महीने से ज्यादा हो गया है कि China में लोकल ट्रांसमिशन के केसेस नहीं नजर आ रहे हैं कोरोना वायरस के, और ये पॉसिबल हुआ है China के अंदर तो वो serial interval के कारण हुआ है। तो ये लिटरली साफ साफ झूठ है कि यहाँ पर China के अंदर ये ट्रांसमिशन नहीं हो रहा, क्योंकि आप जानते होंगे कि China अपना असली रिकॉर्ड किसी को नहीं बताता है। और ये आज की बात नहीं है, ये सदियों पुरानी बात है। सदियों पुरानी मतलब उस समय की जब जब प्रिंटिंग प्रेस आई नहीं थी, क्योंकि आपको पता है प्रिंटिंग की नॉलेज जो थी वो सिर्फ China के पास थी और China से ही ये नॉलेज जो है वो बाद में जाकर रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड में लीक हुई है, राइट। तो ये जो प्रिंटिंग प्रेस है और ये सब चीजें जो हम लोग को देखने को मिलती है तो ये China ने छुपा के रखी थी। तो China का ये छुपा के रखने का नेचर जो है वो आज का नहीं है, सदियों पुराना है और ये अपने असली आंकड़े कभी भी किसी को नहीं बताता है, राइट। तो ये तो सरासर झूठ है कि वहां पर लोकल ट्रांसमिशन नहीं हो रहा, जब पूरी दुनिया भर में लोकल ट्रांसमिशन हम लोग को देखने को मिल रहा है, स्पेशली ऐसी कंट्रीज में जहां पर पॉपुलेशन काफी ज्यादा है, China सबसे लार्जेस्ट पॉपुलेशन कंट्री हम लोग को देखने को मिलती है, तो ये कह ही नहीं सकते कि उसने ये कोरोना वायरस को कंट्रोल कर लिया है। ये कहीं ना कहीं झूठ ही हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो उसका हम लोग एक अंदाजा लगा सकते हैं। बट ठीक है, ये कहने से कुछ नहीं होगा, हम लोग को mainly examination point of view से ये टर्म समझना है कि ये serial interval एग्जैक्टली होता क्या है, राइट। तो इस टर्म को हम लोग देखेंगे, इस टर्म को हम लोग समझेंगे, बहुत ईजी है, सिंपल सी चीज बस आपको याद रखनी है कि एक ऐसा ड्यूरेशन जब एक व्यक्ति को सिम्टम आता है और जब दूसरे व्यक्ति का सिम्टम शुरू होता है उसके बीच का ये डिफरेंस है। इसका मतलब क्या हुआ, तो सिंपल टर्म्स में आप ये समझो, ये व्यक्ति है, इसको हो गया है कोरोना वायरस। अब आपको पता है कोरोना वायरस एक व्यक्ति को होता है तो वो दूसरे लोगों को स्प्रेड करता है, तो इसने इस बी व्यक्ति को जो है वो कोरोना वायरस स्प्रेड कर दिया। तो जब इसका सिम्टम शुरू हुआ, फिर उसके बाद जब इसका सिम्टम शुरू होना चालू हुआ, क्योंकि जब इसका सिम्टम शुरू होगा उसके काफी कुछ दिनों के बाद इसका सिम्टम शुरू होगा, तो इसका जो ये बीच का जो पीरियड होता है that is called serial interval. Simple सी चीज, और आसान तरीके से एक्सप्लेन करूं, अभी भी नहीं समझ में आया तो जैसे इस व्यक्ति को कोरोना वायरस हो गया ये मान के चलो, ठीक है, अब ये ए व्यक्ति है, अब ये इस, इसका दोस्त है ये बी, इसके पास जाकर मिला, ये बैठ, बैठे बातचीत करी, डिनर वगैरह किया, वापस आ गए ये लोग घर।
अब इसको सिम्टम होना शुरू हो गए, उसके कुछ दिनों के बाद इसको भी सिम्टम आना शुरू हो गए। तो ये जो कुछ दिन बीच के जो होते हैं that is called serial interval. Clear हो गई बात यहां तक? सिर्फ ये आपको कंसेप्ट समझना था serial interval का। आगे की चर्चा करें इसके बारे में, पहली बार ये टर्म कब यूज किया गया था? तो पहली बार ब्रिटिश के एक फिजिशियन थे विलियम पिकल्स, इनके द्वारा ये शब्द का उपयोग किया गया था। हिंदी का जब मैं ट्रांसलेशन कर रहा था तो ये विलियम अचार हो गया था, तो बड़ा अजीब लगा था। तो अच्छा हुआ मैंने देख लिया, करेक्शन हो गया, नहीं तो फिर बड़ी गड़बड़ हो जाती। क्योंकि हालांकि मैं पूरी कोशिश करता हूँ हिंदी के हर एक वर्ड जो है वो करूं और मैं देखता ही हूँ, रीड ही करता हूँ, बट कभी कभी बाई चांस कुछ ह्यूमन एरर हो जाए तो माफी चाहूंगा उसके लिए, क्योंकि ये सब जो news आती है इंग्लिश में आती है, फिर उसको हिंदी में ट्रांसलेट करना होता है। तो मैं अक्सर ट्रांसलेशन के लिए गूगल ट्रांसलेशन का उपयोग करता हूँ, फिर उसके बाद फिर उसकी एडिटिंग करता हूँ, राइट। तो ये यहाँ पर विलियम अचार हो गया था, तो एक ऐसा इंसिडेंस हुआ था, तो मैंने सोचा आपसे शेयर करूंगा, क्योंकि मैं बहुत देर तक हंस रहा था इसको देख के। मैंने कहा यार बाई चांस बच्चों के बीच में ये चला जाता तो बच्चे क्या बोलते हैं, विलियम अचार। चलो एनीवेज, ब्रिटिश फिजिशियन ने पहली बार इस टर्म का उपयोग किया था और ये तब किया गया था जब यूनाइटेड किंगडम के अंदर 1942 से 1945 के बीच में हेपेटाइटिस एपिडेमिक हम लोग को देखने को मिला था। तो ये भी थोड़ा सा याद रखिएगा, इस समय पर यूनाइटेड किंगडम में हेपेटाइटिस एपिडेमिक हम लोग को देखने को मिला था। और मेन फैक्टर क्या होते हैं जो कि serial interval के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं, तो ये इंक्यूबेशन पीरियड होता है। इंक्यूबेशन पीरियड का मतलब क्या होता है, आपको पता है कोरोना वायरस जो है वो एक व्यक्ति जब कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हो जाता है तो उसके कुछ दिनों के बाद उसको सिम्टम आते हैं। तो ये जो कुछ दिन होते हैं सिम्टम आने के, that is called incubation period. जब वायरस से इन्फेक्ट होता है एक व्यक्ति और जब उसको सिम्टम दिखना शुरू होते हैं, तो उसके बीच का जो अंतराल होता है, पीरियड होता है, that is called incubation period. Clear है? आगे की बात करें रिप्रोडक्शन रेट या फिर आर नॉट क्या होता है या आर जीरो जिसको हम लोग बोलते हैं, तो ये होता है कि एक व्यक्ति कितने लोगों को जो ये वायरस जो है वो स्प्रेड कर सकता है, तो ये होता है आर नॉट. तो ये दो चीजों के ऊपर बेस्ड जो होता है वो serial interval डिपेंडेंट होता है। कैसे डिपेंडेंट हुआ अब, तो ये इंटरवल ऑफ टाइम, ये इंक्यूबेशन पीरियड का कि कितने समय के बाद जो है ये सिम्टम शुरू हो रहा है, तो वो अभी अपन ने बात करी थी कि एक व्यक्ति और दूसरे व्यक्ति के बीच में सिम्टम का पीरियड जो है वो कितना है, राइट। तो दोनों का अलग अलग हम लोग को देखने को मिल सकता है। कुछ व्यक्तियों का को सिम्टम जो है वो आठ नौ दिन में आ जाते हैं, कुछ व्यक्तियों को बारह तेरह दिन में आते हैं, बट इसका इन जनरल बारह से लेकर तेरह दिन या फिर आप ग्यारह से तेरह दिन के बीच का कह सकते हो कि इसका इंक्यूबेशन पीरियड हम लोग को देखने को मिलता है कोरोना वायरस का। और आर नॉट यानी कि एक व्यक्ति कितने लोगों को ये वायरस स्प्रेड कर सकता है, वो डिपेंड करता है कि उसका मूवमेंट कितना है, राइट, उसके ऊपर बेस्ड होता है। तो यहाँ पर यही चीज पकड़ी जाती है। पहले तो एक व्यक्ति है, उसको जैसे ही सिम्टम दिखना शुरू हो गए तो सबसे पहले तो उस, उस वो किन किन के कॉन्टेक्ट में आया उसको ट्रेस करना है, राइट, उनको पकड़ना है और उनको सबसे पहले आइसोलेट कर देना है। तो अगर ये ये चीज करने में जो है वो सफलता मिल गई तो कोरोना वायरस को कंट्रोल किया जा सकता है। और यही है पूरा ओवरऑल ये हम लोग को देखने को मिल रहा है जो serial interval. तो यही चीज है, क्योंकि इसमें जैसे ही एक व्यक्ति को सिम्टम आ रहा है सबसे पहले पता करो दूसरे व्यक्ति जो इनके कॉन्टेक्ट में है उनमें से किन किन को सिम्टम आ रहा है, जिनको सिम्टम आए तुरंत जो है वो उनको ब्लॉक करो, यानी कि आइसोलेट करो। तो ये वाली चीज है इस प्रकार की, तो इससे जो है वो कंट्रोल हो सकता है। और इसके महत्व क्या है और किस प्रकार से ये चेंजेस हम लोग को, मतलब जो इंडिकेट, क्या चेंजेस ये इंडिकेट करता है serial interval. तो serial interval इन्फेक्शन को कंट्रोल करने में हेल्प करता है, ये वाली बात तो अपन ने देखी। साथ ही साथ ये इंडिकेट करता है कि हमारी कंट्री के अंदर या फिर जिस भी जगह पर इस चीज की, इस चीज को टेस्ट किया जा रहा है, ऑब्जर्वेंस हो रहा है इसका, तो उस जगह पर कितनी इम्यूनिटी पावर है लोगों के बीच में, क्योंकि जिन लोगों के पास अच्छी इम्यूनिटी है उनको ये वायरस इन्फेक्ट नहीं कर पा रहा है, है ना। तो इम्यूनिटी का खेल है पूरा का पूरा हम लोग को देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ ये आने वाले समय में किस प्रकार के केसेस बढ़ेंगे तो उसका भी अंदाजा लगाने के लिए ये serial interval जो है वो लाभकारी बताया जा रहा है। और जितनी जल्दी लोगों को आइडेंटिफाई कर लिया जाएगा कि उनको कोरोना वायरस है और उतनी जल्दी अगर उनको आइसोलेट कर दिया जाएगा तो कोरोना वायरस के ट्रांसमिशन का पीरियड जो है वो कम किया जा सकता है, यानी कि ट्रांसमिशन को रोका जा सकता है। और इंडिया को क्या करना चाहिए, तो एक अच्छा सिस्टम इंडिया को लेकर आना चाहिए जिसके चलते हम लोग जो है वो जो कॉन्टेक्ट ट्रेसिंग करवाएं, यानी कि जो भी व्यक्ति इन्फेक्टेड है वो किस किस से मिला है तो उसको ट्रेस किया जाए, फिर उन लोग को भी क्वारंटीन कर दिया जाए और एक पुख्ता आइसोलेशन प्रोटोकॉल को फॉलो करना पड़ेगा इस चीज के लिए। अब बट हमारी कंट्री आप जानते हैं कि लोग, लोग आज की रेट में मैं देख रहा हूं बाहर जब मैं निकला था इंपॉर्टेंट चीज लाने के लिए कुछ एसेंशियल आइटम्स को, तब मैंने देखा कि इतने लोग बेधड़क बिना किसी मास्क लगाए बिना कुछ किए मस्त घूम रहे हैं, लग ही नहीं रहा कि आ, मतलब उनको किसी भी चीज का डर है। बट यही है, यही चीज तो प्रॉब्लम हो गई है कि सरकार इतना समझा समझा कर थक गई है और इसीलिए अब ये केसेस बहुत ज्यादा बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। लोग समझने को नहीं तैयार और इवन लोग टेस्टिंग भी नहीं करा रहे हैं अपनी, टेस्ट फ्री में हो रहा है। मेरे अभी छोटे भाई ने ही कराया है, दो दिन हुआ है, अभी उसकी रिपोर्ट भी नेगेटिव आ गई है। उसने अपनी अभी उसका एक शूट होने वाला था, वीडियो शूट उसके एक नए म्यूजिक के लिए, तो उस समय उसने सोचा कि प्रिकॉशन के तौर पर वो पहले ये करवा ले अपना टेस्ट, जिससे कि जो भी उसकी टीम आएगी, करीब तीस पचास लोग आने वाले हैं उसके पास शूट के लिए, तो उसने पहले से ही प्रिकॉशन रखा कि यार मेरे कारण किसी और को ना हो जाए। बट ये वाली चीज हमारी कंट्री में है ही नहीं, समझदारी किसी के पास भी इस प्रकार की कि लोग अपने टेस्टिंग कराएं, लोग डर ही रहे हैं टेस्टिंग कराने से। बट हाँ देखिए, मैं ये गलत नहीं कहूंगा कि घोटाले नहीं हो रहे, घोटाले वाकई में हो रहे हैं और बहुत चीप हरकतें हो रही हैं और गंदी हरकतें हो रही हैं इस प्रकार की कि लोगों को, लोगों के ऑर्गन्स वगैरह बेचे जा रहे हैं। और वाकई में ये वाली खबर जो है वो news में भी आई है, काफी सारे न्यूज़पेपर्स में मैंने खुद ने जो देखा कि इस प्रकार की रिपोर्ट जो है वो देखने को मिली कि, और इस प्रकार के काफी सारे आपने ये मैसेजेस वगैरह भी देखे होंगे, वीडियोस वगैरह भी देखे होंगे इस प्रकार के। तो ये सच है कहीं ना कहीं ये वाली चीज भी हमारी कंट्री में चल रही है जिसको वाकई में जिस पर रोक लगानी चाहिए, राइट, और इस पर भी कार्रवाई जो है वो करनी चाहिए, कड़ी कार्रवाई इस पर। बट अब कुछ कहीं ना कहीं तो ढील है आज की डेट में। केस स्टडी की करें, हालांकि केस स्टडी का कोई सेंस बनता ही नहीं है क्योंकि China पूरा पूरी तरह से साफ झूठ बोल रहा है। हम जानते हैं चाइना को, चाइना के नेचर को बहुत अच्छे से। जब कोरोना वायरस की स्टार्टिंग ही हुई थी तब इस प्रकार की news सामने आ रही थी कि चाइना में 2 करोड़ सिम बंद हो गए थे। जब स्टार्टिंग में जब कोरोना वायरस फैला था, मार्च का महीना था, 2 करोड़ सिम बंद होने का मतलब क्या है? ये तो 2 करोड़ तो काफी कम बता रहा हूं मैं फिगर आपको, और कम फिगर सामने आए, इससे काफी ज्यादा लोग जो है उनके अचानक से सिम बंद हो गए। सिम बंद हो गए यानी कि लोगों का एग्जिस्टेंस जो है वो खत्म हो गया, तो लोग मारे गए हैं। इसकी कंट्रोवर्सी सामने आई और ये कंट्रोवर्सी काफी लोगों ने क्लेम किया, ये सही कंट्रोवर्सी है, राइट, जो सामने आ रही है, क्योंकि काफी सारी जो ये टेलीकॉम कंपनीज है उनकी रिपोर्ट सामने आई कि अचानक से 2 करोड़ जो लोगों ने फोन यूज करना बंद कर दिया। तो ऐसा तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता ना, 2 करोड़ रेट बहुत ज्यादा है। अगर हम मान के चलेंगे चलो जो लोग ऑफिस वगैरह में काम करते थे, इंडस्ट्री में काम कर रहे थे, तो उनकी जॉब चली गई, उनका जो ऑफिशियल सिम कार्ड हुआ करता था जो मिलता है ना जॉब्स वगैरह में लोगों को अलग अलग, तो ये भी मान लिया हमने अपन ने कि ऑफिसेज बंद हुए और कारखाने वगैरह बंद हुए, तो लोगों के, लोगों को जो सिम वगैरह दी गई होंगी तो शायद बंद करा दी होंगी, बट 2 करोड़ बहुत बड़ा रेट है ये, राइट। और इस प्रकार की काफी सारी वीडियोस भी ऐसी सामने आई चाइना में जहां पर लोगों को जलाया जा रहा था और बहुत भारी मात्रा में, राइट। तो ऐसी चीजें भी थी। तो ये तो आ, बिल्कुल भी सही नहीं है कि चाइना ने ये जो बताया है कि कंट्रोल कर लिया इसने वुहान के अंदर, ये बिल्कुल गलत है। और इवन चाइना के अंदर से भी काफी सारी रिपोर्ट इसी प्रकार की आ रही थी, आ, क्योंकि चाइना के अंदर एक तो आजादी नहीं है, वहां पर आपको पता होगा कि लोग जो है उनके पास इतनी फ्रीडम नहीं है कि वो फेसबुक वगैरह यूज कर सकें, वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को यूज कर सके, नहीं है वहां पर। वहां पर उनका क्लोज्ड नेटवर्क है, वहां की सरकार जो पूरा न्यूज़पेपर पर कंट्रोल करती है, जो news वो दिखाना चाहती है वो ही news वो रिलीज करती है। तो इस प्रकार की चीजें हैं चाइना से एसोसिएटेड, तो आप लोग इसके बारे में जानते ही, आपको पता ही है इसके बारे में भी, राइट। तो यहाँ पर हालांकि फिर भी देख लेते हैं अपन news में आए तो, तो serial interval जो है वुहान के अंदर ये कम हो गया है, 7.8 डेज से 2.6 डेज पर आ गया है, यानी कि मात्र 2 से 3 दिन के अंदर जो है वो पता लगा लिया जाता है कि किस व्यक्ति को कोरोना वायरस हुआ है, यानी कि एक को कोरोना वायरस हुआ है, उसके सिम्टम आए और वो किस कॉन्टेक्ट में है, तो उसको मात्र 2 से 3 दिन के अंदर उसके कॉन्टेक्ट के लोगों को, लोगों का पता लगा के उनको आइसोलेट कर दिया जाता है। तो इस प्रकार से बताया जा रहा है कि ये चल रहा है वहां पर। और क्वारंटीन जो है कॉन्टेक्ट्स के, वो मात्र एक दिन के अंदर ही जो है वो उनको क्वारंटीन कर दिया गया, उनके कॉन्टेक्ट्स के लोगों को, ये वाली चीज बताई गई। और इस प्रकार से 60% तक ट्रांसमिशन को रोका गया। और ये पॉसिबल तभी हुआ जब एग्रेसिव तरीके से वहां पर कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की गई, क्वारंटीन किया गया और आइसोलेट किया गया लोगों को, राइट। और इंश्योर किया गया कि जो भी इन्फेक्टेड पेशेंट्स हैं और तो वो आइसोलेट रहें और वो दूसरे लोगों को और इन्फेक्ट ना करें। तो इस पर भी एक रोबस्ट सिस्टम वो लेकर आए थे, बट नहीं है, क्योंकि देखो इंडिया के अंदर इतनी जनता है, चाइना के अंदर उससे ज्यादा जनता है, और आप जानते हैं कि जब इसमें ऐसी जनता तो नहीं है चाइना के अंदर भी कि वो बिल्कुल लिटरेट होंगी, इंडिया के समान ही हम लोग को देखने को मिलता है वहां पे भी, और वहां पर भी भगदड़ जिस प्रकार से इंडिया के अंदर है वहां पर भी यही। तो फिर जो है इस पर हम लोग यकीन करना, मेरी, मेरा ओपिनियन है पर्सनल कि यहाँ पर यकीन करना सही नहीं है, बट आपको एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से सिर्फ ये serial interval क्या होता है इसके बारे में कंसेप्ट आपको पता होने चाहिए, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल मामला इससे रिलेटेड। होपफुली आपको पूरी चीज अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, क्रिस्टल क्लियर? अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। अब यहां पर बात हो रही है draft electricity rights of consumer rules 2020 के बारे में। पहली बार ऐसा कुछ रूल्स सामने आ रहा है जो कि इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर के राइट्स के बारे में बताएगा, यानी कि जो विद्युत उपभोक्ता हैं, जो हमारे घर में जो बिजली आती है ना, इलेक्ट्रिसिटी आती है, तो हमारे क्या अधिकार होंगे इलेक्ट्रिसिटी को लेकर। ये पहली बार ये चीज सामने आ रही है, बट ड्राफ्ट है ये, तो ड्राफ्ट को हम लोग जो है वो उतना एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से नहीं डिटेल में देखते हैं, बट इसके बारे में अपन एक आइडिया क्रिएट करते हैं कि कल को जब ये ड्राफ्ट फाइनलाइज होगा तो इसके अंदर क्या-क्या चीजें शामिल की जाएंगी, क्या एक्सक्लूड किया जाएगा, तो उसके बारे में एक जनरल अपन को आइडिया होना चाहिए कि सरकार की प्लानिंग पॉलिसी जो है वो किस प्रकार की आने वाली है। क्योंकि ड्राफ्ट ये तभी ड्राफ्ट पहले देते हैं, ड्राफ्ट एक ब्लूप्रिंट इस प्रकार का देते हैं जिससे कि उसके अंदर जो भी चेंजेस करने वो बताया जाता है। तो क्योंकि अपन ने पास में भी पहले ड्राफ्ट काफी सारे पढ़े हैं, तो आपको पता होगा उसके बारे में कि ड्राफ्ट्स पर उतना ध्यान नहीं दिया जाता एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से, बट फिर भी इससे अपन को एक आइडिया मिल जाता है कि क्या चीज सरकार लाने वाली है। बट ये बहुत अच्छा ड्राफ्ट है, इस पर हम लोग थोड़ी सी बात करेंगे। और पहली बार ऐसा कुछ रूल सामने आ रहा है कि जो भी इलेक्ट्रिसिटी के कंज्यूमर्स हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी को कंज्यूम करते हैं, जैसे अपने घर में जो इलेक्ट्रिसिटी आती है, हमें हम इलेक्ट्रिसिटी का जो बिल पे करते हैं, जो इलेक्ट्रिसिटी सर्विस का उपयोग करते हैं, तो हमारे क्या अधिकार होने वाले हैं उस सर्विस को लेकर। तो ये बहुत बेहतरीन चीज है। सबसे पहली चीज तो रिलायबिलिटी सर्विस की। इसका मतलब क्या हुआ कि ये इंश्योर किया जाएगा कि पहले से स्टार्टिंग में ही बता दिया जाएगा कि कितनी बार एवरेज तौर पर, कितनी बार और कितने समय के लिए, कितनी बार और कितने समय के लिए बिजली की कटौती हो सकती है, यानी कि एक साल में कितनी बार बिजली की कटौती की जाएगी डिस्कॉम्स के द्वारा, उसका एक एवरेज बताया जाएगा पहले ही, यानी कि पहले बता दिया जाएगा कि हो सकता है कि इतने पर्टिकुलर टाइम तक जो है वो आपको इलेक्ट्रिसिटी ना मिले और इतनी ड्यूरेशन के लिए, इतने समय के लिए ना मिले। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे कि पूरे साल भर में मान लो 50 बार, पूरे साल भर में 50 बार बिजली जा सकती है ऑन एन एवरेज एक व्यक्ति के घर, घर की, और मैक्सिमम 10 मिनट के लिए जा सकती है, ऐसा बोल दिया उन्होंने अगर। बट ये तो मैं काफी कम आपको बता रहा हूं, ऐसा पॉसिबल नहीं क्योंकि गर्मियों के दिन तो बहुत ज्यादा हो जाता है ये सब। बट ये इस प्रकार का एक ऐसा एवरेज जो है वो बताएंगे और ये बढ़ाकर ही थोड़ा सा बताएंगे जिससे कि कोई प्रॉब्लम ना आए कंज्यूमर्स को भी, और कंज्यूमर को भी लगे कि हाँ यार उनके जो राइट्स हैं उनका उल्लंघन नहीं हो रहा, वायलेशन नहीं हो रहा, ठीक है। तो उस प्रकार की ये बनाई जाएगी और ये स्टेट इलेक्ट्रिसिटी रेगुलेटरी कमीशन के द्वारा ये एवरेज फिक्स किया जाएगा, राइट, कि कितनी पूरे साल में एक यूजर को, यूजर के घर में बिजली जो है वो कितनी बार नहीं आएगी और कितनी देर के लिए नहीं आएगी। ये कंसेप्ट क्लियर हुआ। नेक्स्ट जो है बिल्कुल टाइमली और सिंप्लीफाइड प्रोसीजर बताया जाएगा कनेक्शंस के लिए। यहां पर सिर्फ 2 डॉक्यूमेंट लगेंगे कनेक्शन के लिए, यानी कि अगर किसी को बिजली कनेक्शन अपना करवाना है सिर्फ 2 डॉक्यूमेंट उनको देने पड़ेंगे 10 किलोवाट के लोड तक के लिए। और कोई भी डिमांड जो है वो एस्टिमेशन डिमांड वो चार्ज नहीं लिया जाएगा 150 किलोवाट तक के लोड के लिए। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। तो इसके तहत ये फोकस किया जा रहा है कि काफी सरल तरीके से, काफी आसान तरीके से जो है वो लोगों को कनेक्शन जो है वो प्रोवाइड किए जा सके और जल्दी से जल्दी लोगों को कनेक्शन मिल जाए, तो इस पर भी फोकस किया जा रहा है। और टाइम पीरियड पर भी बात हुई कि कितने टाइम पर लोगों को कनेक्शन मिल जाएगा, तो कहा गया है कि मेट्रो सिटीज के अंदर सात दिन के अंदर अंदर मिल जाएगा, दूसरे म्युनिसिपल एरियाज हैं वहां पर पंद्रह दिन के अंदर अंदर मिल जाएगा, गांव क्षेत्र में तीस दिन में लोगों के घरों में बिजली आना शुरू हो जाएगी, राइट। तो ये चीज यहां पर बताई गई है। और अगर इनकेस बिजली, जैसे कि बताया गया किसी ने एप्लीकेशन लगाई बिजली के लिए और बिजली उनके घर में साठ दिन या उससे ज्यादा पीरियड के लिए नहीं आई, ठीक है, तब उनको उनके जो बिजली का बिल आएगा उसमें दो से पांच परसेंट तक की छूट दी जाएगी। तो ये भी कंपनसेशन का भी क्लॉज है यहाँ पर, राइट। इसके अलावा ऑनलाइन पेमेंट को जो है वो बढ़ावा दिया है। यहाँ पर ऑप्शंस तो सभी अवेलेबल हैं, कैश के थ्रू दे सकते हैं, चेक के थ्रू दे सकते हैं, डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग के थ्रू, राइट। बट ये बताया जा रहा है कि जितने भी बिल हैं हजार रुपए या उससे ऊपर के वो ऑनलाइन पे किए जा सकते हैं। इसके अलावा बहुत इंपॉर्टेंट चीज प्रोज्यूमर्स। अब मैंने भी आपको बताया था कि ड्राफ्ट अपने लिए इंपॉर्टेंट नहीं होता, बट ड्राफ्ट में कुछ टर्म्स हो जाते हैं जो कि एग्जामिनेशन में आ सकते हैं। वो ये टर्म है प्रोज्यूमर्स, ठीक है। ये प्रोज्यूमर्स क्या होता है? सिंपल सी चीज बस आपको याद रखनी है, जिन लोगों के घर की छत में यानी खुद के रेसिडेंस के ऊपर जो खुद की ग्रिड लगाते हैं, आपने देखा होगा कि आपके घर के आसपास शायद आपने देखा हो, या फिर अगर नहीं है तो आपने कहीं ना कहीं देखा होगा कि लोगों की छत में भी आजकल इस प्रकार की होती है। मैं जहां पर रहता हूं, मेरे घर के जो सामने वाली जो लाइन है, तो वहां पर हमारे पहचान की एक आंटी है, उन्होंने ये पूरा सेटअप किया हुआ है। उनके घर पर ये सोलार ग्रिड लगे हुए हैं जो कि उनके पूरे घर की इलेक्ट्रिसिटी जो है वो अच्छे से प्रोवाइड करा देते हैं। तो जो भी लोग हैं ये अपने खुद के घर की इलेक्ट्रिसिटी इस प्रकार की जो जनरेट करते हैं, तो उन लोगों को प्रोज्यूमर्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रोज्यूमर्स। तो ये एक नई कैटेगरी जो है वो कंज्यूमर्स की बताई जा रही है, जो उभर कर अभी आ रही है, जिनको रिकॉग्नाइज किया जाएगा इसके अंदर, इस ड्राफ्ट के अंदर प्रोज्यूमर्स ही हम लोग को देखने को मिल रहा है। यहाँ पर ये टर्म याद रखना क्योंकि टर्म से रिलेटेड ही आपसे क्वेश्चन अभी पूछा जाएगा, क्योंकि अभी तक ड्राफ्ट फाइनलाइज नहीं हुआ, तो इसलिए अपन नहीं कह सकते कि ये ये जो रूल्स है उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाए। तो प्रोज्यूमर अच्छे से याद रखो, ठीक है। अब आगे की कहानी करें कि क्यों ऐड किया गया। जैसे कि आप जानते हो गाइस कि हम लोग को कैटेगरीज क्या क्या देखने को मिलती है आज की डेट में। एक तो रेसिडेंशियल जो लोग होते हैं, यानी कि जो अपन घरों में जो हमारे बिजली आती है, जो कनेक्शन लगता है, तो उसका एक अलग मीटर होता है। और आपको पता होगा कि जो कमर्शियल बिजली जो होती है उसका एक अलग मीटर हम लोग को देखने को मिलता है, पता नहीं वाली बात। तो कमर्शियल मीटर्स अलग होते हैं और रेसिडेंशियल मीटर्स हम लोग को अलग देखने को मिलता है। वैसे ये प्रोज्यूमर्स भी हम लोग को देखने को मिलेंगे, इनको भी रिकॉग्नाइज किया जा रहा है और ये खुद ब खुद अपने खुद के उपयोग के लिए ये बिजली को प्रोड्यूस कर सकते हैं, राइट। और साथ ही साथ ये बिजली को सेम पॉइंट पर, यानी कि जिस कनेक्शन से ये इलेक्ट्रिसिटी ले रहे हैं उसी कनेक्शन पर वापस बिजली भी दे सकते हैं। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे इस व्यक्ति ने ये सोलार पावर के उपयोग से अपने घर की पूरी लाइटें जला दी, बट इसने, इसका जो सोलार पावर है इसकी क्षमता इतनी ज्यादा है कि ये एक की जगह, यानी कि मान के चलो इसके घर में तीन लाइटें जल रही हैं, ये तीन की जगह एक लाइट और जला, जलाने की इसके पास क्षमता भी बची हुई है, यानी कि और इसके पास पावर रखी हुई है। तो ये क्या बताया गया है कि ये अपनी पावर जो है वापस ग्रिड पर, यानी कि बिजली के खंभों पे वापस भेज सकते हैं, इजी लैंग्वेज में, राइट, समझने के लिए कि ये वापस जो है वो डिस्कॉम को दे सकते हैं बिजली। अब यहां पर अभी तक क्लियरिटी नहीं है कि ये बिजली देने पर इनको पैसा मिलेगा कि क्या होगा, बट ये चीज तो कहीं ना कहीं सुनिश्चित है कि इन लोगों को कुछ कंपनसेशन मिलेगा, यानी कि जो नॉर्मली जो ये बिजली डिस्कॉम की बिजली का उपयोग करते हैं तो उसमें उनको थोड़ा डिस्काउंट मिल जाएगा अगर ये अपनी बिजली जो है वो ग्रिड्स को प्रोवाइड कराते हैं तो, राइट। बट अभी ये चीज आलोचनाएं भी इसकी हम लोग को देखने को मिल रही है, इसका एक लूप होल सामने बड़ा ये आ रहा है, वो आगे चल के हो सकता है कि कुछ आर्टिकल्स हम लोग को देखने को मिले इसी टॉपिक के ऊपर, बट थोड़ा सा मैंने सर्च किया इस पर अलग से, तो एक लूप होल बड़ा जो सामने आया है इसी चीज को लेकर, ये प्रोज्यूमर वाले इनके कंसेप्ट को लेकर, वो ये है कि आपको पता होगा कि काफी सारे बिजनेस है जो कि रिन्यूएबल एनर्जी के ऊपर बेस्ड है। सरकार ने बहुत मोटिवेट किया था लोगों को कि लोग जो है वो रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर पर काम करें, फोकस करें, तो काफी सारे लोग हैं उन्होंने बड़ी जमीन खरीद कर उसके ऊपर ये सोलार ग्रिड लगवा के रखे हुए हैं, और ये क्या कर रहे हैं, इनका कॉन्ट्रैक्ट है किसके साथ, डिस्कॉम के साथ, राइट। तो इनको ये बिजली बेच, बेचते हैं रिन्यूएबल सोर्सेज के थ्रू जनरेट करके। बट अगर घर घर में ये इस प्रकार के ग्रिड लग जाएंगे और आने वाले समय में यही हम लोग को देखने को मिल रहा है इन फ्यूचर, आपको पता है फोर विजन अगर करें हम लोग आज से 30-40 साल के बाद, तो हर एक घर के ऊपर ये आपको ग्रिड नजर आएगा। जैसे कि आज के डेट में टाटा स्काई डिश टीवी नजर आती है, वैसे ही इस प्रकार की चीजें आने वाले समय में डेफिनेटली होने वाली है 30-40 सालों के बाद, राइट। हर एक घर में हम लोग को ये देखने को मिलेगी, शायद और जल्दी भी हो सकता है ये, राइट। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। तो इससे क्या नुकसान होगा एट प्रेजेंट आज के सिनेरियो में, जिन लोगों ने जो अपना इन्वेस्टमेंट किया है, इतनी बड़ी बड़ी जमीन लेकर काम शुरू किया है, और इस प्रकार की अगर चीजें होंगी तो इनका तो कहीं ना कहीं लॉस होगा। इनकी जो रिन्यूएबल एनर्जी जो होगी, ऑब्वियस ही बात है कि उसकी, उसको डिस्कॉम जो है वो कम खरीदेगा, क्योंकि डिस्कॉम की फुलफिलमेंट यहां से हो जाएगी लोगों के घर से, है ना। तो ये वाला बड़ा एक मुद्दा है, ये सामने आया, आ रहा है, जिसको लेकर ये एक आलोचना, इसकी क्रिटिसिज्म इसका हम लोग को देखने को मिल रहा है इस रूल्स का। तो ये चीज इसके बारे में आपको एक जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा कहा यह भी जा रहा है कि एक कंज्यूमर ग्रीवियंस रिड्रेसल फोरम भी जो है वो तैयार किया जाएगा, जहां पर 2 से 3 रिप्रेजेंटेटिव्स होंगे कि बिजली से रिलेटेड कोई भी शिकायतें हैं तो उनकी शिकायतों के निवारण के लिए ये फोरम हम लोग को देखने को मिलेगा, राइट। तो ये वाली चीज है इस प्रकार की जिसके बारे में एक आइडिया होना चाहिए। और प्रोज्यूमर्स के बारे में बस याद रखना, जो मैंने भी आपको समझाया, ये इसकी डेफिनेशन है। जिन लोग, जिन लोग, जो लोग अपने घर में इस प्रकार की रूफटॉप यूनिट सेटअप करते हैं वो लोग जो होते हैं वो प्रोज्यूमर्स होते हैं, और ये भी बिजली के कंज्यूमर्स होते हैं, बट ये खुद ब खुद भी अपनी बिजली जनरेट करते हैं। क्लियर है यहाँ तक पूरी बात है? तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड। अब बात करेंगे उआपा के बारे में, Unlawful Activities Prevention Act के बारे में। इस टॉपिक को हालांकि पहले भी काफी डिटेल में कई बार अपन डिस्कस कर चुके हैं, दोबारा से ये टॉपिक news में आया है, तो हर एक चीज डिटेल में देखेंगे इसकी उआपा के उआपा से रिलेटेड। तो अभी एक लेटेस्ट डेटा रिलीज किया है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ने, एनसीआरबी ने। इन, इनके रिकॉर्ड के थ्रू पाया गया कि टोटल 3005 केस रजिस्टर हुए हैं उआपा के, हम लोग को देखने को मिल रहा है 2016, 17 और 18 में, और तीन हजार नौ सौ लोगों को अरेस्ट किया गया है इस कानून के तहत। तो ये कानून क्या है गाइस? तो 1967 में कानून आया। इसका मेन मकसद ये था कि अनलॉफुल एक्टिविटीज जितनी भी हम लोग को देखने को मिलती है, राइट, ऐसी गैर कानूनी गतिविधियां जितनी भी हम लोग को देखने को मिलती हैं तो उनको रोकना, उनको प्रिवेंट करना। और एक्ट पूरी की पूरी पावर देता है सेंट्रल गवर्नमेंट को, यानी कि कंप्लीट पावर मिलती है सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि कौन सी एक्टिविटी, कौन, कौन सी गतिविधियां गैर कानूनी कहलाएंगी। और सेंट्रल गवर्नमेंट एक ऑफिशियल गैजेट को रिलीज करते हुए ये डिक्लेयर कर सकती है कि कौन सी एक्टिविटीज, कौन सी गतिविधि ये अनलॉफुल कहलाएंगी या फिर गैर कानूनी कहलाएंगी। ठीक है, तो ये लिस्ट बनाकर दे सकती हैं। और बताया जा रहा है कि ये इतना स्ट्रिक्ट, इतना कड़क कानून है कि इस कानून के तहत लोगों को डेथ पेनाल्टी भी हो सकती है, मृत्यु दंड उनको मिल सकता है, सजाए मौत हो सकती है और लाइफ इंप्रिजनमेंट यानी कि आजीवन कारावास भी हो सकता है। और इसके कुछ पॉइंट्स की बात करें, दोनों इंडियन और फॉरेन नेशनल्स को ये लागू होगा। इसमें ऐसा नहीं है कि ये वापस सिर्फ इंडियन नेशनल को होगा, ये फॉरेन नेशनल्स को भी होगा। तो ये पूरे पॉइंट्स जो मैं आपको बता रहा हूँ प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और उआपा पिछले बार 2 से 3 बार news में आ चुका है, तो अभी जो लोग 2020 में एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए भी इक्वली इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। इवन अगर क्राइम इंडिया के बाहर भी कोई कमिट करता है तो भी उसके खिलाफ उआपा के तहत उसको बुक किया जा सकता है, यानी कि उसको अरेस्ट किया जा सकता है उसके खिलाफ, उसके एक्ट के खिलाफ, राइट। जैसे कि आपको पता है इंडिया के अंदर जो भी एक्टिविटी होती है तो उस पर, जैसे कि कोई व्यक्ति जिसने इंडिया में चोरी करी, राइट, तो फिर आ, हम लोग को देखने को मिलता है हमारी पुलिस उसको पकड़ेगी। बट कोई व्यक्ति बाहर फॉरेन कंट्री से चोरी करके इंडिया में आ गया तो हमारी पुलिस उसको पकड़ेगी नहीं, क्योंकि हमारे अधिकार जो है वो उस व्यक्ति के ऊपर नहीं है, राइट, उसको पकड़ने के। बट अगर फॉरेन कंट्री, हम जैसे कि वो विजय माल्या का केस ले लो ना आप, विजय माल्या को पकड़ने के लिए आपको पता होगा कि हमने कितनी रिक्वेस्ट करी थी यूके से, कितनी केसेस हमने देखे। नहीं तो फिर अगर विजय माल्या इतना करोड़ों का घोटाला करके जब भगा है, राइट, तो वो तो क्रिमिनल ही है, आपको पता है, वो इस प्रकार के फ्यूजिटिव ऑफेंडर है ये, इसने ऑफेंड करके भगा ये इस प्रकार का, राइट। तो जब इसने इतना बड़ा ऑफेंस करके ये ऑफेंडर बन गया और ये भाग गया वहां पर, तो वहां की गवर्नमेंट को उसको पकड़ लेना चाहिए था, बट क्यों नहीं पकड़ा? द रीजन बीइंग इज कि हर एक कंट्री के अपने खुद के कानून होते हैं और उनके खुद के एक दायरे होते हैं जिनको उनको मेंटेन कर, करके रखना पड़ता है। उआपा ने इन पूरे दायरों को तोड़ के रखा है। अगर कोई व्यक्ति फॉरेन कंट्री में भी कोई क्राइम करता है तो ये उआपा के तहत उस, वो अगर इंडिया आ गया तो उसको पकड़ लिया जाएगा, उसको अरेस्ट कर दिया जाएगा, ये बोल के कि आपने वहां पर क्राइम किया है, राइट। तो ये चीज है इस प्रकार की। और उआपा के तहत इन्वेस्टिगेशन एजेंसी 180 दिन, मतलब कितना हुआ 180 दिन, 6 महीने, 6 महीने तक एक व्यक्ति, मैक्सिमम 6 महीने के बाद एक व्यक्ति की चार्जशीट जो है वो पेश करेगी। ये चीज यहाँ पे लिखी है। बट इस चीज का महत्व मतलब क्या है एग्जैक्टली? इसका मतलब यह है कि उआपा के तहत एक व्यक्ति को 6 महीने तक बंद किया जा सकता है, कस्टडी में लिया जा सकता है। आपको पता होगा एक व्यक्ति जिसको बंद करती है यानी कि पुलिस, उस व्यक्ति को 24 घंटे के अंदर अंदर मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है। इसका मतलब क्या हुआ, पुलिस को 24 घंटे के अंदर अंदर चार्जशीट पेश करनी पड़ती है मैजिस्ट्रेट के सामने। बट यहां पर चार्जशीट पेश करने का जो क्लॉज है वो कितने दिनों का है, मैक्सिमम 180 डेज का।
और उसके अलावा भी कोर्ट से बोलकर ये और भी एक्सटेंड किया जा सकता है, यानी कि एक व्यक्ति को जेल के अंदर छह महीने तक बंद किया जा सकता है इस कानून के तहत। तो आप सोच सकते हो कितना गंभीर ये कानून हम लोग को देखने को मिलता है। 2004 में इस कानून को अमेंड किया गया था, इसमें टेररिस्ट एक्ट को भी इंक्लूड कर दिया गया। इसके जो लिस्ट है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट तैयार करती कि कौन सी कौन सी गतिविधियां एक्टिविटी गैर कानूनी होगी, इसमें टेररिस्ट एक्टिविटी को भी इंक्लूड कर दिया है और टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन काफी सारे ऐसे हैं जो कि इस लिस्ट में शामिल हो गए हैं। ऐसे चौंतीस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जिनको बैन किया हुआ है। एक दो के नाम मैं आपको गिनाऊं तो जैसे कि बहुत ज्यादा पिछले साल भी news में चला था सिख फॉर जस्टिस, आपको पता होगा, लिख लो कहीं पे सिख फॉर जस्टिस। दूसरा इंडियन मुजाहिदीन। तो ये ये सब ऐसे कुछ टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है जिनको बैन किया हुआ है। ये लिस्ट के अंदर हम लोग को ये देखने को मिलता है। इसके अलावा एक चीज और आप नोट डाउन कर लो, POTA, prevention of terrorist act, POTA, P O T है, जिसमें संजय दत्त को भी बुक किया गया था। तो ये जो पोटा था उसको हटा दिया गया था और पोटा के अंदर जो टेररिस्ट का जो क्लॉज था वो इसमें शामिल किया गया, क्योंकि टेररिस्ट का क्लॉज यहां पर इसीलिए आया क्योंकि पोटा को रिपील कर दिया था, हटा दिया था, राइट। तो ये वाली चीज भी आप लोग को पता होनी चाहिए। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है 2019 का अमेंडमेंट की 2019 का अमेंडमेंट क्या कहता है, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन बन सकते हैं। तो सिंपल सी चीज इसमें याद रखना आप, एनआईए, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, इस एजेंसी को बहुत ज्यादा पावर दे दी गई। इसके अंदर इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं ये अप्रूव करेंगे कि कोई भी व्यक्ति जो कि इस मामले यानी कि जो उआपा से एसोसिएटेड है, यानी कि उआपा के तहत जिसको अरेस्ट किया गया है या उआपा की लिस्ट में जिन लोगों के नाम है, तो उन व्यक्ति की जो भी प्रॉपर्टीज होती है उसको सीज करने का या फिर उसकी प्रॉपर्टी की कुर्की करने का जो पूरा जो अप्रूवल है वो दिया जाता है एनआईए के डायरेक्टर जनरल के द्वारा, राइट। इन्वेस्टिगेशन पर्पस के लिए जिसकी भी प्रॉपर्टी को सीज किया जाएगा तो उसका अप्रूवल देंगे एनआईए के डायरेक्टर जनरल। इससे पहले हम लोग को देखने को मिलता था कि जो राज्य है, स्टेट है, जिस स्टेट में वो जो व्यक्ति है वो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है या फिर एस्टैब्लिश है कोई बेस ऑर्गेनाइजेशन का जिसको उआपा के तहत जो है वो शामिल कर लिया गया, या फिर कोई व्यक्ति है उसको उआपा के तहत बुक कर लिया है, तो वो राज्य के अंदर यानी कि एक स्टेट के अंदर जो डीएसपी होते हैं और एसीपी या उससे ऊपर की रैंक के जो ऑफिसर्स होते हैं, तो उनके पास पूरा मामला था जितनी भी टेररिस्ट एक्टिविटीज होती हैं उसको इन्वेस्टिगेट करने का, राइट। बट अब बताया गया कि यहां पर साथ ही साथ जो जितने भी एनआईए के इंस्पेक्टर रैंक के या उससे ऊपर की रैंक के जो ऑफिसर्स होंगे वो भी टेररिज्म के केसेस को इन्वेस्टिगेट कर सकेंगे। तो ये वाली चीज भी यहां पर है और इसको लेकर काफी सारी स्टेट्स वगैरह जो है वो पसंद नहीं कर रही हैं इस मामले को, इस चीज को। द रीजन बीइंग इज क्योंकि देखिए पुलिस जो है वो एक स्टेट सब्जेक्ट है और एनआईए जो आएगी तो ऑब्वियस सी बात है वो हस्तक्षेप यहां पर करेगी पूरी तरह से और ज्यादा पावर एनआईए को दे दी हर चीज की। तो ये बताया जा रहा है कि ये कानून जो है वो फेडरल स्ट्रक्चर के, के अगेंस्ट भी है, तो इस प्रकार से इस कानून की आलोचनाएं भी होती है। इसको ड्रैकोनियन लॉ भी कहा जाता है क्योंकि इस कानून का उपयोग जो है वो जितना ज्यादा नहीं किया जाता उससे कई ज्यादा इसका दुरुपयोग किया जाता है, मिसयूज किया जाता है इस कानून का, स्पेशली पॉलिटिकल अपोनेंट्स और सिविल सोसाइटी एक्टिविस्ट के अगेंस्ट। यानी कि जो भी व्यक्ति सरकार के खिलाफ जब खड़ा होता है, कुछ बोलता है, तो उसको उआपा के तहत जो है वो बुक कर लिया जाता है, राइट। क्योंकि छह महीने तक उसकी कस्टडी की जाती है, उसको जेल में बंद कर दिया जाता है बिना कोर्ट में पेश किए।
राइट। तो ये सब चीजें इसकी यहाँ पर होती है। तो इसलिए जो है, और साथ ही साथ एक व्यक्ति को टेररिस्ट की ब्रांडिंग दे दी जाती है। अब आप सोचो कि एक व्यक्ति को जब टेररिस्ट को, टेररिस्ट का ब्रांड दे दिया जाता है, भले ही मान लिया कि वो व्यक्ति टेररिस्ट नहीं है, इन्वॉल्व नहीं है, सिर्फ सरकार ने अपना गुस्सा निकालने के लिए किसी व्यक्ति को बोल दिया कि ये टेररिस्ट है और उसको अरेस्ट कर लिया, तो आप एक चीज याद रखना, उस व्यक्ति के साथ साथ उसका पूरा परिवार, जो भी लोग उससे एसोसिएटेड है, रिलेटेड, उसके दोस्त यार, सब कोई, उनके ऊपर कलंक लग जाता है। टेररिस्ट मतलब समझ रहे हो आप कि टेररिस्ट बहुत बड़ी चीज हो जाती है, और अगर एक व्यक्ति जो निर्दोष है उसको अगर टेररिस्ट करार कर दिया तो वो व्यक्ति की तो जिंदगी खराब, साथ ही साथ उसके परिवार की भी। लोग जीने नहीं देते हैं। जहां पर भी जाओगे, यानी कि एक व्यक्ति, जैसे मान लो, मान लो कि एक परिवार है, उसमें एक लड़का है, उसको वो टेररिस्ट है या फिर उसको बोल दिया टेररिस्ट है ये सरकार के द्वारा, उस व्यक्ति के पूरे परिवार को गलत निगाहों से देखा जाएगा, उसके पूरे परिवार को इवन मारपीट भी दिया जाएगा, इस प्रकार की चीजें हो जाती है, आपको पता होगा ऐसी चीजें, राइट। तो ये वाली चीज भी है, तो ये भी बहुत गलत हो सकता है अगर कोई निर्दोष है उसको अगर ऐसी, ऐसा टेररिस्ट बोल दिया जाए तो आप इमेजिन करो ये वाली चीज, राइट। इसके अलावा 2019 का अमेंडमेंट जो है वो पावर्स देता है इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज को कि धड़ल, धड़ल्ले से, यानी कि बेधड़क जो है वो इन्वेस्टिगेशन कर सकते हैं बिना किसी की रोक टोक के। तो ये वाली चीज भी है इस प्रकार की। तो ये चीज है जिसके बारे में आपको उआपा के बारे में पता होना चाहिए। इसके बारे में थोड़ा सा डिटेल में मैंने आपको इसलिए बताया क्योंकि ये टॉपिक लगातार दो एक सालों से news में है और पिछले साल तो काफी बार news में था क्योंकि अमेंडमेंट भी हुआ, तो इस साल भी इसके आने के चांसेस काफी ज्यादा है और नेक्स्ट ईयर भी। अब इस news की बात करें तो China ने कहा है कि इंडिया बॉर्डर agreements का उल्लंघन कर रही है। तो देखिए China नकलची है, China ने सुन लिया कि पार्लियामेंट के अंदर क्या बातचीत चल रही है। तो ये तब हुआ जब डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह जी ने पार्लियामेंट के अंदर कहा कि China उल्लंघन कर रही है 1993 और 1996 बाउंड्री एग्रीमेंट का, जो कि बनाया गया था कि बॉर्डर पर जो सोल्जर्स हैं वो पीसफुली रहें और बॉर्डर पर शांति बरकरार रहे, यानी कि एलएसी पर, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर। तो इसका उल्लंघन किया है ये राजनाथ सिंह ने। जैसे ही बोला उसके अगले दिन China ने ब्लेम करना शुरू कर दिया इंडिया के ऊपर कि इंडिया उल्लंघन कर रही है बॉर्डर एग्रीमेंट का। तो आप देखिए China की हरकतें कि पार्लियामेंट के अंदर जो बातचीत हो रही है उसने सुन लिया कि China के बारे में बात, बातचीत हो रही है, इसने इंटरनेशनल मीडिया पर बोलना शुरू कर दिया, राइट। इस प्रकार की चीजें कि China की बातें ज्यादा हाईलाइट होना शुरू हो जाए, तो ऐसा है China. बट आप लोग को सिंपल चीज याद रखनी है कि 1993, 1996, 2005 और 2013, तो ये जो agreements हुए हैं ये इंडिया China के बीच में हुए हैं। बॉर्डर मैनेजमेंट को लेकर ये एग्रीमेंट थे और ये एग्रीमेंट इस प्रकार से थे कि बॉर्डर एरियाज पर शांतिपूर्वक काम हो। बट अनफॉर्चुनेटली ये एग्रीमेंट इस प्रकार का जो बात करता है कि शांतिपूर्वक काम हो, इससे अपोजिट ही होता है। ये बिल्कुल भी ऐसी चीज नहीं हो रही इस एग्रीमेंट के अंदर, आप सभी लोग इससे वाकिफ हैं, जानते हैं। 1993 का जो एग्रीमेंट है वो maintenance of peace and tranquillity का है, यानी कि बॉर्डर एरिया पर, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर, सीनो इंडियन बॉर्डर पर पीस रहे, शांति रहे, और दोनों साइड्स की जो सोल्जर्स हैं वो अपनी मिलिट्री फोर्सेस को जो है वो कम करें, रिड्यूस करें, मिनिमम लेवल पर वहां पर रखें, राइट, और शांतिपूर्वक फ्रेंडली फ्रेंडली और अच्छे रिलेशन जो है वो दोनों के बीच में बना के रखें। तो 1993 का ये एग्रीमेंट कहता है, बट एक्चुअल में ऐसा होता नहीं है, हम लोग को देखने को मिलता है रियलिटी में। 1996 का एग्रीमेंट भी यही है, कहता है कि यहां पर थोड़ा ध्यान देना, 1996 के एग्रीमेंट में ये कहता है कि दोनों कंट्री क्या करेंगी, अपनी मिलिट्री डिस्क्लोजर करेंगी, यानी कि अलाउ करता है मिलिट्री डिस्क्लोजर को। दोनों कंट्री जो है वो सहमति से एक्सरसाइज करेंगी बॉर्डर एरियाज पर, यानी कि ये सहमति से हम लोग को देखने को मिलता है कि इनके अभ्यास होते हैं। इस एक्सरसाइज के अंदर ये क्या करते हैं, चेक करते हैं आप, आपसी सहमति से, यानी कि दोनों कंट्री एक दूसरे को बुलाती हैं, इन्विटेशन देती हैं, यानी कि इंडिया ने इन्विटेशन दिया चाइना के ट्रूप्स को, ट्रूप्स यानी कि कुछ ऑफिशियल्स आएंगे, वो देखेंगे कि क्या गतिविधि है यहाँ पर, यानी कि इस क्षेत्र पर इंडियन सोल्जर्स की, और वैसे ही हमारे सोल्जर्स वहां पर जाकर देखेंगे कि चाइना के सोल्जर्स की क्या एक्टिविटीज है। बट एक्चुअली में ऐसा रियलिटी में हो नहीं रहा है, इस प्रकार की चीजें सिर्फ ये पेपर्स पर ही हम लोग को देखने को मिल रही है। इस एग्रीमेंट के अंदर भी यही बात कही गई कि दोनों साइड से जो मिलिट्री है वो अपने फोर्सेस को रिड्यूस करेंगे एलएसी पर, यानी कि कम करेंगे, कम से कम जवान वहां पर तैनात करेंगे, राइट। इसके अलावा यह भी कहा गया कि जितने भी इनके कॉम्बैट टैंक्स वगैरह होते हैं और जो कॉम्बैट व्हीकल्स हम लोग को देखने को मिलते हैं, इन्फेंट्री के गन्स वगैरह, वेपन्स वगैरह, तो ये कम से कम रखेंगे यहाँ पर और लिमिटेड रखेंगे। तो ये भी इस एग्रीमेंट के अंदर स्पेसिफाई किया गया था, बट एक्चुअली में ऐसा है नहीं, हम लोग को नहीं देखने को मिल रहा है। और दोनों ही साइड जो है वो यहाँ पर ये कहा गया कि वो ओपन फायर नहीं करेंगे, गोलीबाजी बाजी नहीं करेंगे, हजार्डस केमिकल्स का उपयोग नहीं करेंगे, बम बारूद नहीं फेंकेंगे, राइट। तो ये वाली चीज कही गई। और ये याद रखना कि दो किलोमीटर तक, बाउंड्री के दो किलोमीटर तक इस प्रकार की एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए, ये 1996 का एग्रीमेंट कहता है। बट अभी इशू क्या है कि ये एग्रीमेंट सिर्फ पेपर पर है, कागज पर है, रियलिटी पर कुछ भी ऐसा हम लोग को नहीं देखने को मिल रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर यह भी बताया गया है कि अभी तक कोई भी ऐसा अटेम्प्ट नहीं हुआ है जो कि ये रिकॉग्नाइज करवा सके प्रॉपर तरीके से कि एलएसी जो होगी वो किस तरीके से निर्धारित होगी, यानी कि एलएसी जो होगी उस पर फेंसिंग की बात नहीं की गई कि प्रॉपर पुख्ता फेंसिंग हो, प्रॉपर डिफाइंड हो कि एलएसी जो है यानी कि जो बॉर्डर एरियाज है वो क्या है एग्जैक्टली इंडिया और चाइना के बीच में, क्योंकि दोनों के बीच में हम लोग को देखने को मिलता है कि चाइना जो है वो काफी ज्यादा इंडियन टेरिटरीज को क्लेम करता है कि वो चाइना की टेरिटरी है। तो इस प्रकार की चीजें हैं। ये डिस्प्यूटेड जो एरिया टेरिटरी हम लोग को देखने को मिलती है, पिछले हफ्ते में भी हमने कुछ डिस्प्यूटेड टेरिटरी के बारे में चर्चा करी थी इंडिया और चाइना के, तो वही वाली बात यहाँ पर हो रही है। तो मेन अगर इशू को रिजॉल्व करना है तो सबसे पहले एलएसी की जो टेरिटरी इंडिया और चाइना की जो हम लोग को टेरिटरी बाउंड्री जो देखने को मिलती है उसको डिफाइन किया जाए और वहां पर फेंसिंग वगैरह लगाई जाए। तो अगर ये चीज होगी तब जाकर इस प्रकार के मुद्दे ट्रूप्स के बीच में नहीं होंगे या कम से कम हम लोग को होंगे, राइट। तो ये वाली चीज के बारे में आप लोग को पता होना चाहिए।
अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, Institute of Teaching and Research in Ayurveda Bill 2020, तो ये अभी रिसेंटली पास हो गया है, लोकसभा राज्यसभा दोनों ने इसको पास कर दिया है। ये एस्टेब्लिश कर रहा है आयुर्वेदिक इंस्टीट्यूशन, यानी कि एक आयुर्वेदिक कॉलेज हम लोग को देखने को मिलेगा। Institute of Teaching and Research Ayurveda ITRA, ये जामनगर गुजरात के अंदर एस्टेब्लिश किया जा रहा है और इसको इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का भी दर्जा मिल रहा है। और ITRA ये पहला इंस्टीट्यूट होगा जिसको ये इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का दर्जा दिया जा रहा है आयुष सेक्टर के अंदर, राइट। तो ये है बस बेसिक चीज, बस आपको इसकी याद रखना। ये यूनिवर्सिटी, ये इंस्टीट्यूट हम लोग को यहाँ पर देखने को मिल रही है गुजरात के जामनगर में, और पहली ऐसी आयुर्वेद सेक्टर की यूनिवर्सिटी है जिसको इंस्टीट्यूशन ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस का दर्जा दिया जा रहा है। अब पेपर टू से रिलेटेड इतने ही टॉपिक्स थे। नाउ हम लोग पेपर थ्री के टॉपिक्स की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। Solar Cycle 25 की यहाँ पर बात हो रही है। पिछले साल भी इस टॉपिक को अपन ने डिस्कस किया था, Solar Cycle को। इसमें यहाँ पर आपको दो टर्म्स को बस याद रखना है, सोलार मिनिमम और सोलार मैक्सिमम, और ये पूरी साइकिल क्या होती है इसका कंसेप्ट बस जानना है। ये फोटो को देखो, ये फोटो में आपको क्या डिफरेंस दिखाई दे रहा है। सूरज की फोटो ये, एक तरफ सूरज जो आपको दिखाई दे रहा है ये थोड़ा सा डल दिखाई दे रहा है, ठीक है, यानी कि कमजोर टाइप का, और दूसरी तरफ एकदम चमकता हुआ उभरता हुआ आपको दिखाई दे रहा है, चमकीला एकदम, लाइट लाइट लाइट। तो ये जो लाइट लाइट है this is called sun spots, ठीक है, ये सन स्पॉट्स हैं। जब सन स्पॉट्स की एक्टिविटी एकदम ज्यादा होती है तब इसको बोलते हैं सोलार मैक्सिमम। जब सन स्पॉट्स की एक्टिविटी एकदम कम होती है तो इसको बोलते हैं सोलार मिनिमम। सिंपल सी बात, मिनिमम यानी कि ये सन स्पॉट्स की एक्टिविटी कम है, मैक्सिमम यानी कि सन स्पॉट्स की एक्टिविटी ज्यादा है, राइट। और ये बात याद रखना, मिनिमम जो की जो शुरुआत होती है वो जीरो से होती है, राइट, बट मैक्सिमम की शुरुआत होती है, जैसे कि ये जो पूरी साइकिल होती है, जैसे ये सन जो है वो अभी डल है और एकदम सन जो ब्राइट होगा, राइट, तो ऐसा नहीं है कि सन जीरो पर डल है और हंड्रेड पर ब्राइट हो रहा है, ऐसा है इसमें कि सन जीरो पर डल होता है और फिफ्टी पर ब्राइट होता है। तो ये वाली बात कैसी हो गई, तो आप सिंपल से एक लॉजिक लगाओ, मैं जनरल आपको लॉजिक बताता हूं। जैसे कि पानी, ठीक है, पानी का लॉजिक लेते हैं। पानी है, पानी को आप उबालो तो पानी उबलेगा कब, बुलबुले कब निकलेंगे पानी के, जब पानी जो होगा वो उच्च लेवल पर यानी कि मैक्सिमम लेवल पर उबलने लगेगा, राइट। तो यहां पर पानी है, ये मैक्सिमम लेवल पर इसका उबलना शुरू हो गया, बट इसको मिनिमम लेवल पर आने के लिए यानी कि नॉर्मल ठंडा होने के लिए उतना ही इक्वल टाइम लगेगा। जैसे कि मान के चलते हैं अपन इसको ऐसा समझते हैं कि ये पानी है, ये पानी का टेम्परेचर जीरो है, यहां पर भी मान लेते हैं ये जीरो है, ठीक है। अब इसको 100 डिग्री सेल्सियस पे पहुंचना है तो ये 100 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच रही है यहां पर, ठीक है, और ये 100 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गई और इसको अब जीरो डिग्री सेल्सियस पर आना है। तो 100 डिग्री सेल्सियस कहां पर है, पूरे साइकिल में बीच में है ना। तो वैसे ये सूरज जो है ये डल होगा और जब ये ब्राइट होगा तो ये जो साइकिल होगी डल और ब्राइट होने की, तो डल की साइकिल जीरो से स्टार्ट होगी और ब्राइट की साइकिल 50 पे होगी, यानी कि आधे पर होगी। और उसके बाद ये रिवर्स होता है, यानी कि ये फिर से डल होना शुरू होता है और ये जब तक डल होता है जब तक ये पूरी तरह से डल ना हो जाए, यानी कि पूरी तरह से लाइट बुझ ना जाए इसकी, धीरे धीरे करके ये पूरे सनस्पॉट जो होते हैं वो दोबारा से ही ऐसे हो जाते हैं।
राइट। तो धीरे धीरे करके सनस्पॉट बढ़ेंगे, ये मैक्सिमम पे जाएंगे और फिर धीरे धीरे करके सनस्पॉट जो होंगे वो कम हो जाएंगे। तो ये पूरी जो साइकिल है मैक्सिमम टू मिनिमम की, ये पूरी एक सिंगल साइकिल होती है, बट इसके जो बीच का जो पीरियड होता है ये मैक्सिमम का होता है, राइट। ये आपको कंसेप्ट इस टॉपिक में एग्जैक्टली समझना है, क्योंकि यहीं पर ही उलझन वाले क्वेश्चन बनेंगे प्रीलिम्स के अंदर, अगर बन, आ, आ, आएगा ये वाला टॉपिक तो, और आने की संभावना है क्योंकि लगातार टॉपिक news में है। और साइंटिस्ट जो है नासा के और National Oceanic and Atmospheric Administration के, इन्होंने अनाउंस किया है अपने प्रिडिक्शन को कि नया Solar Cycle, Solar Cycle 25 ये शुरू होने वाला है। तो ये चीज का इनका प्रिडिक्शन जो है वो आ गया है, यानी कि बोल रहे हैं कि ये साइकिल जो है वो इनका नया शुरू हो रहा है। इसमें फाइंडिंग की अगर बात करें तो सोलार मिनिमम जो होगा वो बताया गया कि दिसंबर 2019 में ऑलरेडी आ चुका है और साइंटिस्ट ने प्रेडिक्शन किया है कि पांच सालों के बाद सोलार मैक्सिमम देखने को मिलेगा। अब गौर फरमाना, सोलार मिनिमम 2019 में आया है, सोलार मैक्सिमम कब आएगा? 2025 में। और अब दो, दोबारा से सोलार मिनिमम कब आएगा? तो मैंने भी आपको क्या बताया था, ये पूरी साइकिल होती है सोलार मिनिमम, सोलार मैक्सिमम और सो, सोलार मिनिमम की। तो ये पूरी एक साइकिल काउंट की जाती है और ये एक पूरी साइकिल जो होती है वो 11 सालों की होती है। तो ये भी चीज आपको याद रखनी है, एक पूरी साइकिल कितने सालों की होती है? टोटल 11 सालों की होती है। पूरे टोटल 11 सालों में आप ये कह सकते हो कि आपको दो बार सोलार मिनिमम दिखाई देंगे और एक बार सोलार मैक्सिमम दिखाई देगा। यहां पर ये वाले क्वेश्चन भी इस प्रकार के बन सकते हैं प्रीलिम्स के अंदर, क्योंकि घुमा फिरा के चीजें पूछी जाती है। तो याद रखना पूरी साइकिल में दो बार सोलार मिनिमम होंगे और एक बार सोलार मैक्सिमम आपको दिखाई देगा, ठीक है। अब देखो ये यहां पर ये चीज बताई जा रही है कि 2025 में हम लोग को सोलार मिनिमम देखने को मिलेगा मिड में 2019 से 2025 में। फिर दोबारा से आपको जो है वो इसके अगेन जैसे 2019 से 2025 कितने हो गए, 6 साल हो गए। फिर आगे के 5 सालों के बाद यानी कि 2030 में फिर सोलार मिनिमम रिकॉर्ड किया जाएगा। तो ये पूरी इस प्रकार से 11 सालों की पूरी प्रोसेस होती है। और सोलार की साइकिल जो होती है वो इस बार पिछले साल की तरह इस बार भी स्ट्रॉन्ग ही बताई जा रही है, यानी कि बहुत स्ट्रॉन्ग सोलार की साइकिल देखने को मिलेगी। बट पहले जान लेते हैं Solar Cycle एग्जैक्टली होता क्या है, तो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं। जो सूरज है एक बड़े बॉल की तरह हम लोग को देखने को मिलता है, इसमें इलेक्ट्रिकली चार्ज हॉट गैस होती है। ये जो इलेक्ट्रिकली चार्ज हॉट गैस है ना, ये वही है, ये इलेक्ट्रिकली चार्ज, ये चार्ज हॉट गैस आपको दिखाई दे रही है, राइट। और ये जो इलेक्ट्रिकली चार्ज हॉट गैस है, तो ये जो चार्ज गैस है ये जब मूव करती है तो ये पावरफुल मैग्नेटिक फील्ड को जनरेट करती है, और ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये साइकिल से होकर गुजरती है, जिसको हम लोग Solar Cycle बोलते हैं। और ये Solar Cycle कैसी होती है, ये हाई हो रही है फिर ये लो हो रही है, ठीक है, एकदम से हाई हुई और ये लो हुई, ब्राइट हुई फिर ये डल हुई। तो ये पूरी Solar Cycle जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया। और सन की जो पूरी मैग्नेटिक फील्ड होती है वो पूरी तरह से फ्लिप हो जाती है, यानी कि अपोजिट हो जाती है। सन का जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल होता है वो अपनी जगह चेंज कर लेता है। तो मैंने भी आपको क्या बताया, Solar Cycle यहां से शुरू हुई, मिड में गई और वो फिर यहां से वापस शुरू हो रही है। तो ये क्या हुआ, ये अभी मान के चलो ये नॉर्थ है, फिर ये साउथ है, ठीक है, नॉर्थ साउथ। अब यहीं पर ही नॉर्थ हो जाएगा क्योंकि अब फ्लिप हो गई, जीरो से शुरू होना है इसको, तो ये नॉर्थ हो जाएगा, फिर ये जो है वो साउथ की तरफ यानी गोल घूम जाएगा। इसका जो पूरा मैग्नेटिक फील्ड है ये उल्टी हो जाती है। क्यों उल्टी होती है, उसका एक प्रैक्टिकल आंसर ये है कि जब ये Solar Cycle एक बार शुरू होती है नॉर्थ से, फिर ये साउथ में जाकर एंड होती है, तो फिर वो नॉर्थ से वापस शुरू होगी, यानी कि इस प्रकार से आप सोचो तो ये क्या हुआ, फ्लिप हो गई ना इसकी पूरी मैग्नेटिक फील्ड। तो इस प्रकार से जो है वो आप लोग को इस टॉपिक को, इस कंसेप्ट को समझना है। और इसको अगले 11 साल लगेंगे दोबारा से सन को नॉर्थ और साउथ पोल्स पर फ्लिप करने के लिए, क्योंकि पूरी 11 साल की साइकिल होती है। और एस्ट्रोनॉमर्स जो है उन्होंने अभी तक ऐसी 24 साइकिल डॉक्यूमेंट करी है, यानी कि इसका पता लगाया ऐसी 24 साइकिल का, और इसका, इसके इनको दस्तावेजीकरण देखने को मिले, यानी कि इसको डॉक्यूमेंटेशन इसके हम लोग को देखने को मिले हैं, राइट। और पिछला जो हुआ था, जो खत्म हुआ था वो 2019 में हुआ था, खत्म हुआ था यानी कि सोलर मिनिमम। और अगले अभी जो चल रहा है वो भी सोलर मिनिमम चल रहा है, 5 सालों के बाद सोलर मैक्सिमम देखने को मिलेगा, राइट, 2025 में। आगे की बात करें, साइंटिस्ट जो है वो सोलर एक्टिविटी ट्रैक कैसे करते हैं, तो ये सन स्पॉट की मदद से करते हैं। सन स्पॉट यानी कि ये ब्राइट चीज है जो आपको दिखाई देती है सन के ऊपर, तो इसको ये साइंटिस्ट देखते हैं, परखते हैं, राइट। और जैसे ही Solar Cycle की बिगिनिंग होती है, शुरुआत होती है, तो सिर्फ कुछ ही सन स्पॉट होते हैं, और जिसको हम लोग सोलर मिनिमम कहते हैं, जो मैंने भी आपको बताया। और जैसे ही समय बीतता है वैसे ही सोलर जो है ये स्पॉट, सन स्पॉट जो है वो ज्यादा होने लगते हैं, बढ़ने लगते हैं, और मिडिल में, मिड टर्म में Solar Cycle के ये मैक्सिमम हो जाते हैं। जो चीज मैंने आपको समझा रहा था स्टार्टिंग में कि ये मिड टर्म में, मिडिल में मैक्सिमम हो जाएंगे, फिर ये मिनिमम हो जाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से आपको चीजों को समझनी थी जो ये पूरी थ्योरी में लिखी हुई है। ऐसे कंसेप्ट को समझना बहुत जरूरी होता है क्योंकि ये कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं, और मैंने शायद जिस प्रकार से समझाया है होपफुली आपको समझ में आ गया होगा। तो यही है पूरा इसमें। और सन जो है उसमें ज्यादा सन स्पॉट हम लोग को सोलर मैक्सिमम में देखने को मिलते हैं, और जैसे ही साइकिल एंड होती है तो वापस से सोलर मिनिमम हो जाता है। Solar minimum, solar maximum end हुई, वापस सोलर मिनिमम, शुरुआत हुई फिर सोलर मिनिमम से, जब जो मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो जाएगी, बीच में सोलर मैक्सिमम, फिर सोलर मिनिमम। तो ऐसी प्रोसेस चलती है 11 सालों की, ठीक है। आगे की बात करें, ये धरती को कैसे इंपैक्ट करती है पूरी Solar Cycle, तो ये सोलर इरप्शन जब होता है, ये सौर विस्फोट जब होता है, यानी कि जो ये सन स्पॉट जब फूटते हैं, क्योंकि एनर्जी जिससे निकलती है, तो ये हमारे रेडियो कम्युनिकेशन को डैमेज कर सकते हैं। और एकदम ज्यादा अगर विस्फोट होगा तो धरती की जो इलेक्ट्रिक ग्रिड्स हैं, जो हमारे बिजली के जो ग्रिड्स हम लोग को नजर आते हैं, उसको भी ये खराब कर सकते हैं, राइट, उनको भी अफेक्ट कर सकते हैं। ये सैटेलाइट्स को अफेक्ट कर सकते हैं जो हमारी सैटेलाइट्स अवेलेबल हैं। इसके अलावा सैटेलाइट्स की जो लाइफ है उसको भी ये कम कर सकते हैं, राइट। इसके अलावा जो हमारे एस्ट्रोनॉट्स काम कर रहे हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे, तो उनको भी जो बाहर, क्योंकि आपने देखा होगा आईएसएस में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का एक वीडियो भी है काफी शानदार, अगर आपको देखना है तो यूट्यूब पे सर्च करिएगा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन की डॉक्यूमेंट्री, रियल वीडियो आपको दिखाया जाएगा कि किस प्रकार से साइंटिस्ट ऑपरेट करते हैं। मजा आ जाएगा देखकर, लगेगा कि काश आप भी होते वहां पर। जब मैं देख रहा था तो मुझे बड़ा मजा आ रहा था कि यार काश मैं भी होता वहां पर, क्योंकि वहां पर इतना बेहतरीन चीज है। वहां पर उड़ के, उड़ के आप जाते हो, क्योंकि वहां पर स्पेस में आपको पता है यार कुछ है ही नहीं, ग्रेविटी, तो वहां पर जो साइंटिस्ट काम करते हैं वो उड़ के काम करते हैं। ऐसा सुपरमैन की फीलिंग आती है कि उड़ के जा रहे हैं वो इधर उधर। इवन खाना भी वो खाते, पानी कैसे पीते हैं यार, पानी पीने का कंसेप्ट तो मजा आ गया। वो पानी को खोलते हैं और पानी को जैसे ही खोलते हैं पानी हवा में उड़ता है और उस हवा के बुलबुले होते हैं और वो बुलबुले को खा जाते हैं पानी के। आप देखिएगा, जिन लोगों ने नहीं देखा मजा आ जाएगा एकदम देख के। एक्सरसाइज भी करते हैं वो हवा में उड़ के। तो ऐसी चीजें हैं, पूरा बताया हुआ, बहुत अच्छे से बताया हुआ। तो जो एस्ट्रोनॉट्स जो काम करते हैं इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे, तो वो उस स्टेशन के बाहर जाते हैं स्पेस पे, कभी कुछ खराबी हो गई या कभी कुछ टेस्टिंग वगैरह करने के लिए, तो उस समय एकदम से ज्यादा ये रेडिएशन निकल के आता है तो उनको ये नुकसान पहुंचा सकता है, उनकी मौत तक हो सकती है। तो ये इतना घातक है ये, अ, Solar Cycle कि जब ये रेडिएशन होते हैं तब, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक की बात करें, कलिंगा फ्रॉग की यहाँ पर बात हो रही है। तो वेस्टर्न घाट में कलिंग फ्रॉग जो है ये हम लोग को नजर आई वाले मेंढक, कलिंग मेंढक, ठीक है, ये आपको दिखाई दे रहा है। और साइंटिस्ट ने डिस्कवरी करी है इनकी मॉर्फोलॉजिकल फिनोटाइपिक प्लास्टिसिटी की। इसका मतलब क्या होता है, यानी कि एक ऑर्गेनिज्म, अ, जब अलग-अलग फीचर्स शो करता है, इसके जब अलग-अलग फिजिकल फीचर्स नजर आते हैं, दिखाई देते हैं, तो उसको मॉर्फोलॉजिकल, अ, जो है ये कहा जाता है, मॉर्फोलॉजिकल फेनोटाइपिक प्लास्टिसिटी। जैसे अलग-अलग क्षेत्र में वो जो प्राणी है, वो जो ऑर्गेनिज्म है, अलग-अलग क्षेत्र में अलग-अलग तरीके की एक्टिविटी ये करता है, अलग-अलग तरीके से नजर आता है, दिखाई देता है, यानी कि इसकी जो श-, शरीर है वो अलग-अलग तरीके का हो जाता है। तो साइंटिस्ट रिसर्चर ने अभी पाया कि ईस्टर्न घाट में तो ये ऑलरेडी थे ही, बट वेस्टर्न घाट में भी पाए गए, दिखाई दिए, क्योंकि अलग टाइप की प्रजाति नजर आई इनकी कलिंग फ्रॉग्स की। तो जब इन्होंने रिसर्च करी इस फ्रॉग की तो पाया कि यार ये तो कलिंग फ्रॉग है जो हमें ईस्टर्न घाट में दिखाई देते हैं, तो ये वेस्टर्न घाट पे भी है, राइट, क्योंकि ये अलग प्रकार के हैं। तो बट आपको यहां पर ये याद रखना है बस कि ये एमपीपी क्या होता है, मॉर्फोलॉजिकल फिनोटाइपिक प्लास्टिसिटी। इसका मतलब एक ऑर्गेनिज्म जब अपने फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स को एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग चेंज करता है तो उसको ये कहा जाता है फिजिकल फीचर जो उसके ये चेंज करता है ड्रास्टिक तरीके से, ठीक है। तो ये वाली चीज है। आगे की बात करें, ये ग्लोबल इनिशिएटिव है लैंड डिग्रेडेशन को रिड्यूस करने के लिए और कोरल रीफ प्रोग्राम के लिए। तो ये बेसिकली जी ट्वेंटी के तहत हम लोग को देखने को मिला था। जी ट्वेंटी कंट्रीज की मीटिंग थी, एनवायरमेंट मिनिस्टेरियल मीटिंग थी अभी रिसेंटली। ये सऊदी अरेबिया, अ, अ, की प्रेसिडेंसी पे हम लोग को देखने को मिल रही थी, उसकी अध्यक्षता पे देखने को मिली थी ये meeting, environment ministerial meeting G twenty countries की। इस इनिशिएटिव के अंदर मेन मकसद ये था कि इंप्लीमेंट किए जाए जितने भी फ्रेमवर्क्स हैं जो कि, अ, प्रिवेंट करते हैं लैंड डिग्रेडेशन को, उसको रोकते हैं और उसको रिवर्स करने पर फोकस करते हैं। आप ये देखो करना क्या है यहाँ पर, ये जो क्षेत्र आपको दिखाई दे रहा है ये कौन सा क्षेत्र है, डिग्रेडेड एरिया है, यानी कि यहाँ पर कोई भी आपको प्लांटेशन वगैरह नहीं दिखाई दे रहा। तो इस डिग्रेडेड एरिया को या फिर इसको डेजर्टिफाइड एरिया भी कहा जाता है, डेजर्ट एरिया इसको कहते हैं, इसको हम लोग को ऐसा बनाना है, ठीक है। तो इस पर ही यहाँ पर बात हो रही है, जो भी लैंड डिग्रेडेशन हुआ है उसको एक तो रोकना है, प्रिवेंट करना है, और यानी उसको खत्म करना है, उसको उस पर रोक लगा देनी है और उसको रिवर्स करना है, यानी कि वापस से वहां पर एफॉरेस्टेशन हो जाए, वापस से ग्रीनरी हो जाए। और ये जी ट्वेंटी मेंबर कंट्रीज जो है वो और पूरे दुनिया भर में ऐसी प्रोसेस जो है वो लेकर आनी है, इस प्रकार की चीजें करनी है। और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स जो है और भी दूसरे, तो उसको भी अचीव करना है मिलकर। तो इसको लेकर ये इनिशिएटिव हम लोग को यहाँ पर देखने को मिला है, ये वाला, ये global initiative reduce land degradation और कोरल रीफ रिफॉर्म का। लैंड डिग्रेडेशन की अगर हम लोग बात करें, इसका मतलब क्या होता है, जब एक क्षेत्र पर बायोलॉजिकली और इकोनॉमिक प्रोडक्टिविटी एक जमीन की वो खत्म हो जाती है, यानी कि एक जमीन जो होती है वो पूरी तरह से जब बंजर हो जाती है, बचती नहीं है, तब उस समय उस क्षेत्र को जो है वो लैंड डिग्रेडेड एरिया कहा जाता है। या फिर एक क्षेत्र जब लैंड डिग्रेड होती है उसकी, यानी कि खराब हो रही है लैंड, ये मान के चलो कि वहां पर अब फसलें नहीं उगेंगी, वहां पर प्लांट्स नहीं उगेंगे, तो ऐसे जो क्षेत्र होता है वो लैंड, लैंड डिग्रेडेड एरिया कहलाते हैं। ये ह्यूमन एक्टिविटीज के कारण भी होता है और क्लाइमेट वेरिएशंस के कारण भी होता है, जो क्लाइमेट चेंज जो हम लोग को देखने को मिल रहा है उसके कारण भी होता है। तो और क्लाइमेट चेंज अल्टीमेटली रिस्पॉन्सिबल है किसके कारण, ह्यूमंस के कारण। क्लाइमेट चेंज क्यों हो रहा है, ह्यूमंस के कारण हो रहा है, तो ये वाली चीज है। डेजर्टिफिकेशन क्या होता है, वही चीज मैंने आपको बताई कि जब एक जमीन जो कि arid, semi arid, dry, sub humid areas की देखने को मिलती है, जब वो खराब हो जाती है तो वो डेजर्टिफिकेशन की कैटेगरी में होती है। डेजर्टिफिकेशन का ये मतलब नहीं है कि रेगिस्तान बढ़ रहा है, यानी कि डेजर्ट जो है वो, ये डेजर्ट है और ये डेजर्ट बढ़ते आ रहा है, तो इसका मतलब डेजर्टिफिकेशन नहीं होता। डेजर्टिफिकेशन का मतलब एक जमीन जो कि पहले ऐसी हुआ करती थी वो अब ऐसी हो गई है, अब कहा जा रहा है कि उसको वापस से ऐसा बनाना है, ठीक है। तो ये वाली चीज है, रिवर्स करनी है पूरी प्रोसेस को। तो ये चीज है यहाँ पर हम लोग को जो देखने को मिल रही है। और ये होती कब है, जब उस जमीन के ऊपर ओवर एक्सप्लॉइटेशन कर दिया जाता है, यानी कि ज्यादा एक्सप्लॉइट किया जाता है उस जमीन को, इनअप्रोप्रिएट तरीके से लैंड का, जमीन का उपयोग किया जाता है। और मेजर कॉज क्या क्या होते हैं लैंड डिग्रेडेशन के, डिफॉरेस्टेशन करना, पेड़ वगैरह को काट देना, सही तरीके से फार्मिंग नहीं करना, ज्यादा फर्टिलाइजर्स पेस्टिसाइड्स का उपयोग करना, ओवर ग्रेजिंग करना, राइट, एक जगह पर, यानी कि जो लाइव स्टॉक्स हैं, जो गाय वगैरह हैं, तो उनकी ग्रेजिंग करवा देना ज्यादा, यानी कि वो चराई वगैरह उनकी ज्यादा करवाना, राइट, क्योंकि जब ज्यादा चरवाई होती है तब वो जगह जो होती है वो दोबारा से मतलब ठीक नहीं हो पाती, राइट, उसकी ज्यादा अगर चराई हो जाएगी, खत्म हो जाएगी पूरी चीजें, वहां पर फिर कोई एक्टिविटी नहीं होगी, ग्रोथ वगैरह नहीं होगी, ठीक है। इनअप्रोप्रिएट तरीके से इरिगेशन करना, सिंचाई जो है वो अनुचित तरीके से करना, साथ ही साथ यहाँ पर कमर्शियल डेवलपमेंट, वाणिज्य विकास और शहरी फैलाव जो अर्बनाइजेशन जो हम लोग को देखने को मिलता है, वो वाली चीज बताई गई है। व्हीकल ऑफरोडिंग, इसके अलावा खदानें वगैरह, तो उसके कारण भी ये लैंड डिग्रेड डिग्रेड होती है, राइट। और इंडिया ने क्या क्या स्टेप्स लिए हैं अभी तक इस चीज के लिए, लैंड डिग्रेडेशन को सही करने के लिए और एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, लैंड को स्पेशली प्रोटेक्ट करने के लिए। तो डेजर्ट डेवलपमेंट प्रोग्राम इंडिया का है, इंटीग्रेटेड वाटरशेड मैनेजमेंट प्रोग्राम जो कि आज की डेट में प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के अंडर देखने को मिल रहा है, national agriculture policy 2000, national mission on green India जो कि national action plan on climate change का पार्ट है, national afforestation programme, soil conservation in catchment of river valley projects और फ्लड प्रोन रिवर्स, इसके अलावा national watershed development programme, रेन फेड एरियाज के लिए। फॉडर और फीड डेवलपमेंट स्कीम जो कि एक कंपोनेंट हम लोग को ग्रास डेवलपमेंट और ग्रास रिजर्व की देखने को मिलती है, राइट। इसके अलावा command area development and management programme, national water policy 2012, national forest policy 1988। तो ये कुछ प्रोग्राम्स हैं इंडिया के जो कि इंडिया ने स्टेप्स लिए हैं लैंड डिग्रेडेशन या फिर जमीन को सही करने के लिए, ठीक है। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक इससे रिलेटेड। नेक्स्ट टॉपिक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना। बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट बिल 2020 की यहां पर बात हो रही है। ये पास कर दिया गया है लोकसभा से। ये बिल रिप्लेस करेगी एक ऑर्डिनेंस को जो कि 26 जून को आया था, जिसके बारे में अपन ने पढ़ा भी था। ये बिल जो है गाइस, ये अमेंड कर रही है बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 को। नए बिल के अंदर सेंट्रल गवर्नमेंट का मेन मकसद ये है कि जितनी भी कोऑपरेटिव बैंक्स हैं उनको आरबीआई के कंट्रोल में रखा जाए, यानी कि आरबीआई की निगरानी में उनको रखा जाए और आरबीआई उन, उनमें चेंजेस करेगी, यानी कि आरबीआई की पावर्स जो है वो बढ़ाई जा रही है इनको कंट्रोल करने के लिए। सिंपल सी बात, क्योंकि कोऑपरेटिव बैंक को ऑलरेडी आरबीआई कंट्रोल करती थी, बट अब आरबीआई के पास ज्यादा पावर्स होगी इस बिल के तहत, राइट। इस बिल के अंदर क्या चेंजेस हैं, तो ये वाली चीज तो अपन ने अभी ऑलरेडी ऊपर में बात करी ली कि आरबीआई के पास ज्यादा कंट्रोल, ज्यादा पावर्स होने वाली है। और हालांकि पता है, मैं आपको इस टॉपिक को आसान तरीके से पहले समझा देता हूं, फिर अपन ये पॉइंट वाइज चलेंगे, नहीं तो फिर आपको बहुत सारी चीजें क्लियर नहीं होगी। तो देखिए, ये इशू है Punjab and Maharashtra cooperative bank का। आपको पता होगा, अपन ने डिस्कस भी किया था पीएमसी बैंक के बारे में कि पीएमसी बैंक के में क्या सामने आया था कि पीएमसी बैंक आरबीआई की गाइडलाइंस को फॉलो नहीं कर रही थी। पीएमसी बैंक ने काफी सारे लोगों को लोन दे दिया था, राइट, बट एक्सेसिव अमाउंट में लोन दे दिया था और उसके डिपॉजिट, यानी कि जिसको जितना उसको डिपॉजिट मेंटेन करना था आरबीआई की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग, उसने उसको उल्लंघन किया और ज्यादा अमाउंट जो है वो लोन के तौर पर दे दिया। इससे समस्या क्या उत्पन्न हुई, आपको पता है कि जब बैंक लोन देती है तो बैंक कौन सा पैसा लोन देती है? क्या पैसा छाप के लोन देती है? नहीं। क्या उसके पास पहले से पैसा होता है लोन देने के लिए? नहीं। उनके पास पैसा होता है डिपॉजिटर्स का। जैसे कि मैं अगर अपने बैंक में जाकर जो पैसा डिपॉजिट करता हूं तो वो पैसा बैंक जो है वो बाहर लोगों को देती है लोन के तौर पर, और इस बीच का कमीशन जो होता है, यानी कि मैं जब डिपॉजिट करता हूं तो मुझे जो इंटरेस्ट मिलता है, राइट, और जिस जो बैंक लोन देती है लोगों को उससे वो इंटरेस्ट कमाती है, इस बीच का जो डिफरेंस होता है वो बैंक की कमाई होती है, right. In general, in short तरीके से आपको समझाने के लिए ये चीज है। पीएमसी ने क्या किया, और ऐसे सिर्फ पीएमसी नहीं है यार, ऐसे काफी सारे कोऑपरेटिव बैंक हैं जिनके घोटाले सामने आए थे। ये क्या कर रही थी, ये काफी ज्यादा लोगों को लोन्स दे रही थी, अब वो लोन चुका नहीं रहे थे, रीपे नहीं कर रहे थे, तो क्या हुआ, एनपी हो गया, नॉन परफॉर्मिंग एसेट हो गया। अब जिन लोगों का पैसा यहां पर है वो लोग जब पैसा मांगने आए तो इस बैंक के पास पैसा अवेलेबल नहीं है तिजोरी में, अब क्या करें अब ये ये कोऑपरेटिव बैंक्स? तो ऐसे घोटाले बताए गए कि बहुत ज्यादा हुए हैं और कोऑपरेटिव बैंक जहां पर 6.8 लाख अकाउंट, साढ़े आठ लोगों, साढ़े आठ लाख से ज्यादा लोगों के अकाउंट्स हैं, यहां पर 5 लाख करोड़ रुपए डिपॉजिट हैं। और बताया गया कि पिछले 5 सालों के अंदर 1000 से ज्यादा केसेस फ्रॉड के सामने आए और 220 करोड़ से ज्यादा ये फ्रॉड के केसेस इन वैल्यू के हम लोग को देखने को मिले कोऑपरेटिव बैंक्स के, अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स के। यहां पर पीएमसी का जब मामला हुआ था ना, मुद्दा हुआ था, लोग बैंक के बाहर रो रहे थे बैठ के लोग, क्योंकि अब यहां पर आरबीआई ने सीज कर दिया था कि कोई भी जो है वो इस बैंक से पैसे नहीं निकाल पाएगा, ना ये बैंक फंक्शन करेगी, क्योंकि कोऑपरेटिव बैंक का जब ये इशू सामने आया, जब आरबीआई ने देखा कि यार ये बैंक जो है वो आरबीआई की गाइडलाइंस का फॉलो नहीं कर रही है, तो आरबीआई ने इस बैंक को बंद कर दिया, इस बैंक के ऑपरेशंस को बंद कर दिया कि बैंक जो है वो और काम नहीं करेगी, अब इसकी जितने भी ऑपरेशन होंगे वो कम हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे। तो आरबीआई ने ये निर्देश दे दिए थे। अब जब ये निर्देश दिए तो सामने जिन लोगों को पैसों की रिक्वायरमेंट थी, जिन लोगों ने यहाँ पर पैसा जमा किया हुआ था, वो पैसा नहीं निकाल पा रहे थे। लोग सड़कों सड़कों पे उतर आए थे कि उनको उनका पैसा वापस करो। तो परेशानी किसको हुई? अल्टीमेटली लोगों को, जिन लोगों ने पैसा डिपॉजिट किया है। और बड़े इशू उठ रहे थे और बहुत रैलीज वगैरह निकल रही थी, प्रोटेस्ट वगैरह हो रहा था। तो ये बड़ा ऐसा इशू है। तो ये तो एक मुद्दा था, ऐसे कई न जाने कितने मुद्दे हम लोग को देखने को मिले हैं। तो ऐसे मुद्दे ना हो, इसके लिए अब डायरेक्टली कंट्रोल करेगी आरबीआई ऐसे बैंक्स के ऊपर, इंश्योर करेगी कि ये कोऑपरेटिव बैंक है, ये इक्वली जो है वो आ, मतलब सब्जेक्ट इनका हम लोग को देखने को मिले, जो, जो कि बैंक्स का, बैंक्स के ऊपर जो कंट्रोल करती है आरबीआई, सेम इक्वली कंट्रोल जो करेगी ये आरबीआई इनके ऊपर भी करेगी, राइट। बेटर गवर्नेंस पर्पस के लिए, एक अच्छी बैंकिंग रेगुलेशन पर्पस के लिए, तो ये वाली चीज है यहाँ पर। और ये अमेंडमेंट है, ये आरबीआई को स्कीम ऑफ अमालगमेशन बैंक का प्रोवाइड कराएगा, यानी कि जैसे कि आपको पता है कि कोई भी बैंक अगर अच्छी तरीके से परफॉर्म नहीं करते तो आरबीआई क्या बोलती है कि आप जो है वो अपने बैंक को इसके साथ शामिल कर लो, यानी कि मर्ज कर लो। तो ऐसी चीजें कोऑपरेटिव बैंक्स के साथ भी हो सकेगी। कोऑपरेटिव बैंक्स के साथ आरबीआई ऐसा करेगा कि अगर कोई बैंक सही परफॉर्म नहीं कर रही है कोऑपरेटिव बैंक, तो उसको वो दूसरी ब्रांच के साथ जो है वो मर्ज कर देगा, जिससे कि बेटर तरीके से उसका गवर्नेंस हो, बेटर तरीके से वो परफॉर्म कर सके, राइट। तो मोरेटोरियम, मोरेटोरियम यानी कि स्थगित करना, उसके ऑपरेशंस को बंद करना, उसके ऑपरेशंस को बंद करने की जगह ये अमालगमेट कर पाएगी, मर्ज कर पाएगी आरबीआई, जिससे कि किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम जो है वो पब्लिक को ना हो, बैंकिंग सिस्टम को ना हो, अकाउंट होल्डर्स को ना हो, स्पेशली, राइट, बैंक्स के अंदर। और बैंकिंग कंपनी जो है वो प्रॉपर तरीके से मैनेज की जा सके बिना किसी बैंकिंग फंक्शनैलिटीज के डिसरप्शन के, यानी कि बैंकिंग के जो भी फंक्शंस हैं वो रुकेंगे नहीं, बैंकिंग के फंक्शन चलते रहेंगे और किसी भी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो डिपॉजिटर्स हैं उनको चिंता करने की आवश्यकता नहीं, अकाउंट होल्डर्स को चिंता करने की आवश्यकता नहीं, जो एम्प्लॉइज हैं वहां पर उनको कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं। तो इस चीज के लिए ये किया जा रहा है और ये इस पर पूरा कंट्रोल होगा वो सेंट्रल बैंक का, आरबीआई का हम लोग को देखने को मिलेगा। इस चीज को इंश्योर करने के लिए किया गया है। और ये अलाउ करेगी कोऑपरेटिव बैंक्स को कि कोऑपरेटिव बैंक इवन पैसा भी रेज कर पाएंगे। आपको पता होगा कि बैंक्स वगैरह पैसे भी रेज करती हैं, राइट। वेरियस अपनी स्कीम्स को इशू करके, वेरियस इक्विटी के थ्रू, शेयर्स वगैरह के थ्रू ये पैसे जो है वो रेज कर सकते हैं, राइट, पैसे बढ़ा सकते हैं। आपको पता होगा बैंक्स के काफी सारे शेयर्स वगैरह चलते हैं, आप बैंक्स में पैसे इन्वेस्ट करते हो, राइट, फिर अगर वो बैंक इंप्रूव करती है तो आपका पैसा बढ़ता है, तो आपको, क्योंकि इक्विटी होल्डर कौन होते हैं, एक बेसिकली शेयर होल्डर होते हैं उस पर्टिकुलर कंपनी के, उस बैंक के। तो आपने अगर किसी बैंक में इन्वेस्ट किया होगा as a share holder equity के तौर पर, उसके अगर शेयर्स परचेज किए होंगे तो बैंक अगर इंप्रूव करेगा तो आपको भी उसका प्रॉफिट, कुछ परसेंटेज प्रॉफिट का मिलेगा, है ना। तो इस प्रकार की चीजें भी पैसों को रेज करने के लिए ये आप कोऑपरेटिव बैंक्स भी कर सकेंगी, तो कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए ये भी फायदा होगा। और साथ ही साथ इनके अगर जितने भी अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स हैं, राइट, तो उसको ये सेंट्रल बैंक को भी दे सकती है, सेंट्रल बैंक के पास रखवा, रखवा सकती है जितने भी इसके अनसिक्योर्ड डिबेंचर्स होंगे उसको भी। तो आपको पता है शेयर्स और डिबेंचर्स जो भी होते हैं, तो अगर एक, एक डिबेंचर यानी कि मान के चलते हैं कि इसने ये कंपनी है, इसके शेयर्स मार्केट में नहीं बिक रहे हैं, तो ये क्या करेगी, ये आरबीआई को भी जो है वो शेयर देकर उनसे पैसा ले सकती है शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो ऐसी चीजें भी है यहाँ पर, इसके पास सुविधा हो जाएगी कोऑपरेटिव बैंक्स के पास। बट कहा जा रहा है कि ये जो रजिस्ट्रार्स हम लोग को कोऑपरेटिव बैंक्स के अंदर देखने को मिलते हैं और जो स्टेट्स के जो कानून है उसके तहत कोऑपरेटिव जो सोसाइटीज है, कोऑपरेटिव बैंक्स जो है, उसमें जो रजिस्ट्रार्स हैं तो उन, उनको कोई भी अफेक्ट नहीं होगा, उनके काम वगैरह को कोई भी अफेक्ट नहीं होने वाला है। दूसरी चीज यहां पर यह बताई जा रही है कि जो भी प्राइमरी एग्रीकल्चर क्रेडिट सोसाइटीज होती हैं, पीएसीएस, और या फिर कोऑपरेटिव सोसाइटीज ऐसी जिनका प्राइमरी ऑब्जेक्टिव और प्रिंसिपल बिजनेस होता है कि long term finance agriculture development के लिए प्रोवाइड कराना, तो जिनका ऐसा बिजनेस होता है एग्रीकल्चर डेवलपमेंट से रिलेटेड, जो कि अपने आप को बैंक नहीं बोलते, ना बैंकर बोलते हैं, ना बैंकिंग वर्ड का उपयोग करते हैं, तो उनको भी जो है वो इससे अलग किया हुआ है, उनको यहां पर कोई भी इफेक्ट नहीं होगा। तो ये वाली चीज यहां पर बताई जा रही है। और ये जरूरी क्यों था तो उसके बारे में मैंने आपको इसका एग्जांपल दे ही दिया था पीएमसी का। इसके अलावा अभी तक जो कोऑपरेटिव बैंक्स है वो किस प्रकार से रेगुलेट किए जाते हैं, तो देखिए कोऑपरेटिव बैंक्स के ऊपर ड्यूअल कंट्रोल होता है, एक राज्य का और दूसरा आरबीआई का। तो स्टेट की जो हम लोग को देखने को मिलता है, जो रजिस्ट्रार जो होते हैं स्टेट के अंदर, तो उनका ये रोल होता है, जो रजिस्ट्रार ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज और आरबीआई, तो इनका ये ड्यूअल कंट्रोल होता है। इसमें जो रजिस्ट्रार होते हैं स्टेट्स के, तो वो क्या करते हैं, इनकॉर्पोरेशन, रजिस्ट्रेशन, मैनेजमेंट, ऑडिटिंग और सुपरसेशन बोर्ड के लिक्विडेशन, तो ये सब काम जो है वो रजिस्ट्रार के द्वारा किए जाते हैं। और आरबीआई क्या काम करती है, कैश रिजर्व रेशियो को मेंटेन करने का डायरेक्शन देना, कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो और इस प्रकार की चीजों को मेंटेन करने का डायरेक्शन आरबीआई की तौर से तरफ से दिया जाता है। और आरबीआई ने वही किया था, इसको पीएमसी को डायरेक्शन दिए थे, इसने डायरेक्शन को फॉलो नहीं किया तो आरबीआई ने इसके पूरे ऑपरेशंस को बंद कर दिया। ऑपरेशंस को बंद करने के कारण लोगों को नुकसान हुआ, परेशानियां हुई। तो आगे चल के ऐसी कुछ चीजें ना हो, इसके लिए कोऑपरेटिव सोसाइटीज को, बैंक्स को जो है वो अब आरबीआई के कंट्रोल में रखा जाएगा पूरी तरह से, और आरबीआई उसको मैनेज करेगी, कंट्रोल करेगी। बट हाँ, साथ ही साथ कोऑपरेटिव सोसाइटीज भी मैनेज करेगी, उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। तो ये चीज यहां पर इस बिल के तहत बताई जा रही है। अब नेक्स्ट टॉपिक की बात करें तो देखिए गाइस, एटॉमिक एनर्जी पर एफडीआई की यहां पर बात हो रही है। सेंटर ने कहा है कि उसके पास अभी कोई प्लान नहीं है कि फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट जो है वो न्यूक्लियर पावर पर करेगी, यानी कि प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व नहीं करना चाहती न्यूक्लियर पावर जनरेशन के लिए सरकार। तो इसको लेकर अभी बातचीत हम लोग को देखने को मिली थी, तो इसलिए टॉपिक news में था। आप लोगों को क्या करना है, आपके लिए आज का एक टास्क है, आज मैंने होमवर्क नहीं दिया है, लास्ट में आपके लिए एक टास्क है। आप मैप में जितने भी न्यूक्लियर पावर प्लांट्स हैं हमारी कंट्री के अंदर, वो पूरे के पूरे आप मैप में मार्क करके रखिए। आप एक अ, अ, इंडिया का मैप जो है वो प्रिंट आउट करा लीजिएगा या मार्केट में मिलता है खरीद लीजिएगा, और ऐसे आपके पास एटलीस्ट कुछ नहीं तो 40-50 मैप्स तो होने चाहिए, मैप की बुक तो एटलीस्ट आप एक खरीद लो, जिससे कि आप समय समय पर उसको मार्क करते रहो। या फिर सबसे अच्छी बात तो यह होगी कि आप खुद ब खुद अगर इंडिया का नक्शा बनाना सीख जाओ, ये फिर आपको करने की जरूरत नहीं यार। ये तो अभी आप स्टार्टिंग में कर, कर लो तो ठीक है, बट आपको मेंस के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप खुद नक्शा बना के उस पर बनाया करो, जिससे क्या होगा कि अगर आप 40-50 बार भी अगर खुद से प्रैक्टिस करोगे इंडिया मैप बनाने की, तो आपके प्रैक्टिस काफी अच्छी हो जाएगी। और मैं आपको लग-, अक्सर देता ही रहता हूँ कि इंडिया में ये लोकेशन बताओ, वो लोकेशन बताओ। तो पेड कोर्स के अंदर काफी सारे मेंबर्स जो नक्शा बना के, अ, करते हैं पोस्ट, मुझे काफी अच्छा लगता है देखकर कि आप जो है पेंसिल से या पेन से नक्शा बनाओ इंडिया का, उसके ऊपर आप मार्क करो, ठीक है। तो नक्शा बनाने की प्रैक्टिस करो, ये आपके जीएस, अ, पेपर 1 में काफी हेल्प करने वाली है, राइट। तो ये है आप, आपको पावर प्लांट जितने भी है हमारे न्यूक्लियर पावर प्लांट, तो उसकी, अ, उसको मार्क करके रखना है। और ये थोड़ी इंफॉर्मेशन जानो आपकी, इंडिया के अंदर सिर्फ दो ही पब्लिक सेक्टर कंपनीज हैं जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंडर हम लोग को देखने को मिलती हैं। एक है nuclear power corporation of India limited NPCIL और दूसरी भवानी, अ, और यह है भारतीय न नाभिकीय विद्युत निगम लिमिटेड, ठीक है। और ये किसके ऊपर, अ, किसके ऊपर इन्वॉल्व है, तो ये न्यूक्लियर पावर जनरेशन के ऊपर बेस्ड ये कंपनीज हम लोग को देखने को मिलती हैं। और अभी तक सरकार कोई भी ऐसा फैसला नहीं ले रही है या किसी प्रकार से सोच नहीं रही है कि प्राइवेट सेक्टर को इसमें इन्वॉल्व किया जाएगा, नॉन गवर्नमेंट सेक्टर को इन्वॉल्व किया जाएगा, बिल्कुल भी नहीं किया जाएगा अभी। तो ये वाली चीज तो अभी के लिए देखने को मिल रही है। और आज की रेट में हमारे पास 22 रिएक्टर्स हैं जिनकी कैपेसिटी 6780 मेगावाट की है ऑपरेशन की हमारी कंट्री के अंदर इन न्यूक्लियर रिएक्टर्स के। इसके अलावा आज की रेट की अगर पॉलिसीज की अगर हम लोग बात करें तो इंडिया के अंदर एफडीआई में, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट में एटॉमिक एनर्जी को प्रोहिबिट करके रखा हुआ है कि इस पर एफडीआई नहीं होगी। बट एफडीआई का रिस्ट्रिक्शन किस चीज पे नहीं है, तो जो भी न्यूक्लियर इंडस्ट्रीज जो कि मैन्युफैक्चर करती है इक्विपमेंट्स या फिर दूसरे सप्लाईज प्रोवाइड कराती है न्यूक्लियर पावर प्लांट्स के लिए, जैसे कि ये न्यूक्लियर पावर प्लांट है, इसके अंदर जिन भी मशीन्स का उपयोग किया जा रहा है उन मशीन्स को ब-, अ, बनाने के लिए जो कंपनीज होती है मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज, तो वो जो मशीन्स हैं जो वो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बनाएंगी किसके लिए, इस न्यूक्लियर प्लांट के लिए, तो उस पर एफडीआई आ सकती है। बाकी एग्जैक्टली न्यूक्लियर पावर प्लांट के या फिर, अ, ये जो न्यूक्लियर पावर के जनरेशन के लिए कोई भी एफडीआई नहीं आएगी, राइट, अभी के लिए। तो ये चीज यहां पर बताई जा रही है। और एटॉमिक एनर्जी एक्ट 1962 जो है ये अमेंड किया गया था 2015 में, और इसमें शक्ति दी गई थी एनपीसीआईएल को, जिसके बारे में अपन ने बात करी, nuclear power corporation of India limited, एनपीसीआईएल को शक्ति दी गई कि ये जो है वो सेटअप कर सकती हैं न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट्स को, राइट। तो ये वाली चीज है, तो ये हमने हम लोग को देखने को मिला, यानी कि ये जॉइंट वेंचर के थ्रू लाइसेंस दे सकती हैं दूसरी कंपनीज को और ये न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट जो है वो सेटअप किए जा सकते हैं इनके कोलैबोरेशन के थ्रू, जॉइंट वेंचर के थ्रू। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक और आज का ये अपना लास्ट टॉपिक था। आज के लिए कोई होमवर्क नहीं है आपके, आपके लिए। और मंथली पैकेज अगर आपको परचेज करना है, यानी कि इसकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए इस पूरे लेक्चर की, तो एक मंथली पैकेज के थ्रू आपको ये पीडीएफ मिलती है। हर मंथ की फीस जो है वो मात्र मिनिमम हंड्रेड रुपीज है हर मंथ की फीस। और ये आपको इसमें पीडीएफ मिलने के जो फायदे होते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिएगा, इस पीडीएफ मिलने का सबसे बड़ा फायदा तो ये है कि आपको डेली बेसिस पर हैंड रिटन नोट्स बनाने नहीं होंगे। आप सिर्फ ये लेक्चर देखेंगे ध्यान से और इसके अलावा बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, बिना कुछ नोट डाउन किए, पूरा आपका फोकस होगा इस लेक्चर के ऊपर। और उस लेक्चर को देखने के बाद आपको अपने जनरल स्टडीज के टॉपिक्स कवर करना है और आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करना है, यानी कि सही जगह पर अपना टाइम इन्वेस्ट करो। क्योंकि अगर आप लेक्चर देखने के बाद नोट्स बना लो, बनाने लगोगे तो आपका आधा दिन इन्हीं सब चीजों में निकल जाएगा Current Affairs को पूरा करने में। तो आपकी फालतू में एनर्जी जो है वो इस प्रकार के नोट्स को क्रिएट करने में वेस्ट होगी। उससे बेटर है ध्यानपूर्वक लेक्चर को देखो, लेक्चर को देखने के बाद अपने जनरल स्टडीज के टॉपिक फिनिश करो। रात में सोने के से पहले आपके पास इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और आप इसकी पीडीएफ से पूरा जितने भी टॉपिक्स आपने आज देखे हैं उसको रिवाइज कर लो। तो क्या हुआ, आपका डेली रिवीजन हो गया। और हर दिन संडे को, जैसे कि कल संडे है, कल के दिन एमसीक्यू फॉर्मेट में हम लोग news को कवर करते हैं। साथ ही साथ संडे के दिन वीकली कंपाइलेशन भी आपको दिया जाता है, यानी कि पूरे हफ्ते की जो news है उसकी एक सिंगल पीडीएफ आपको दी जाती है पढ़ने के लिए। तो आपने क्या किया, पूरे हफ्ते की जो news है वो पढ़ ली, आपका दूसरा रिवीजन हो गया। ऐसा ही मंथली कंपाइलेशन दिया जाता है आपको तीसरी बार, तो आपका तीसरा रिवीजन हो गया। याद रखना, एक टॉपिक को तीन बार अगर आप रिवाइज कर लोगे तो आपने पीछे पांच छह लाख लोगों को छोड़ दिया है। आपकी रैंकिंग आएगी टॉप टेन थाउजेंड के अंदर, और प्रीलिम्स के लिए इतनी ही रैंकिंग चाहिए मेंस में बैठने के लिए। तो आप मान के चलो अगर आप ये तीन चीज या फिर ये तीन स्टेप्स हमेशा फॉलो कर रहे हो और मेरे बताए गए इंस्ट्रक्शंस को रेगुलरली फॉलो कर रहे हो, होमवर्क जो दे रहा हूं, टास्क जो दे रहा हूं वो फिनिश कर रहे हो, तो सिलेक्शन पक्का है, गारंटीड। और इससे फिर आपको कोई रोक ही नहीं सकता मेंस में बैठने से। तो ये चीज तो पक्की है और ये इस प्रकार से इसीलिए आपको दी जाती है जिससे कि आप पढ़ो, आपको मोटिवेशन रेगुलरली दिया जाता है पढ़ने के लिए, रिवाइज करने के लिए। और इसकी fees minimum hundred rupees per month की है। और इतना ही नहीं, आपको प्रिंट फ्रेंडली मैगजीन भी दी जाती है। जैसे ही महीना खत्म होता है, महीने खत्म होने के बाद एक मैगजीन दी जाती है, इंग्लिश हिंदी दोनों में अलग अलग मैगजीन होती है, इंग्लिश के लिए अलग, हिंदी के लिए अलग, जिसको आप प्रिंट आउट करा के अपने पास हैंडआउट्स भी रख सकते हैं, राइट। तो ये वाली सुविधा भी यहाँ पर अवेलेबल है। और आप चाहें तो एक साथ दिसंबर तक का भी पेमेंट कर सकते हैं अगर आपको अवॉइड करना है रेगुलर मंथली बेसिस पर पेमेंट करना तो। और साथ ही साथ जनवरी से लेकर जुलाई तक की पीडीएफ भी यहाँ पर अवेलेबल है, जिनकी कॉस्ट मात्र तीन सौ रुपए है, पूरे सात महीने की पीडीएफ। और न्यूज़पेपर के रेट से भी कम में ये पूरी फैसिलिटीज आपको प्रोवाइड की जा रही है। और जैन टू जुलाई के बारे में अगर आपको जानकारी चाहिए तो नी-, नीचे डिस्क्रिप्शन पर देखिएगा, एक वीडियो है। वीडियो में ये जो, अ, ये प्रिंट फ्रेंडली मैगजीन कैसी होती है इसका एक सैंपल भी दिया हुआ है, तो आप वो भी देख सकते हैं, राइट। तो वीडियो जरूर देख लीजिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में पूरी डिटेल्स लिखी हुई है कि कैसे आपको पेमेंट करना है, पेमेंट डिटेल्स लिखी हुई है और पेमेंट के बाद आपको क्या करना है, तो वो पूरा पढ़ लीजिएगा कि आपको, आप कैसे जो है वो पेड कोर्स को ज्वाइन कर लेंगे, तो पूरी इंफॉर्मेशन वहां पर दी गई है, ठीक है। और चैनल का नाम current affairs by Kamlaksh jha है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, बेल आइकन पे भी जरूर हिट कीजिएगा, लेक्चर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर जरूर कर दीजिएगा। टेलीग्राम का भी एक चैनल है सेम नाम से, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं और फेसबुक पर मेरे नाम को सर्च करके आप मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। अब हम लोग मिलेंगे कल संडे को, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.